जो भी मैम नए एस्पिरेंट्स हैं जिनको तैयारी करनी है, कोचिंग करनी है, तो किसी भी topper को देख के इसलिए ना जाए कि इस topper ने यहाँ से कोचिंग की थी, क्योंकि मैम होता क्या है कि, अ, जो भी टॉपर्स ने जब कोचिंग की थी तो हमने 3 साल पहले, 4 साल पहले वहाँ से कोचिंग की थी।
बहुत बढ़िया बात।
अब होता क्या है कि इसमें बीच बीच में कभी कभी फैकल्टीज चेंज हो जाती है, तो आप देखिए कि वहाँ पे जो फैकल्टी जो, अ, पहले थी वो है या नहीं है। 11 नंबर वाले क्वेश्चन से मैम इसमें हमको ज़्यादा काम करना चाहिए। 11 नंबर में 3 मार्कर सबसे पहले, उसके बाद 11 नंबर क्वेश्चन, क्योंकि इसमें अगर हमने जो डेंसिटी दी है आंसर में, तथ्यात्मक जानकारी अच्छे से दी है, हमारा प्रेजेंटेशन अच्छा है, तो इसमें नंबर बढ़ते हैं।
नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने Ruchi Dharman Pathshala में। बच्चों, जैसा कि हम जान रहे हैं कि Ruchi Dharman Pathshala आपके लिए topper स्टॉक लेकर आया है, जिसमें आपको जो बच्चे चयनित हुए हैं मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की परीक्षा में अंतिम रूप से, उनके अनुभव को जानने का मौका मिल रहा है। तो आज हमारे साथ हैं मनीष धनकर, जो अब कहलाएँगे डिप्टी कलेक्टर मनीष धनकर के रूप में जाने जाएँगे। चलिए इनसे बात करते हैं और मनीष धनकर को हम उनके बचपन, इनका जवानी, इनका बुढ़ापा तो नहीं देख पाएँगे, लेकिन अगर Ruchi Dharman Pathshala में इन्होंने काम किया बहुत अच्छा, तो बुढ़ापे का भी कभी वीडियो बनाने का मौका मिला तो वो भी जरूर बनाएँगे। इसके अलावा हम एक एक पहलुओं से कि इन्होंने कैसे तैयारी करी है, कौन सी बुक और आपके जितने भी क्वेश्चंस आपने अभी तक के बोले हैं वो सारा हम मनीष धनकर जी से पूछेंगे। एक और बात इनके बारे में मैं बता दूँ कि मनीष धनकर जी जो हैं वो मेंस topper हैं। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना है, इनके जो नंबर हैं मेंस में वो फर्स्ट रैंक से भी ज़्यादा है। तो आपको यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी मनीष जी से, जो हम आगे बातों में इनसे पूछेंगे। तो सबसे पहले पूरे Ruchi Dharman Pathshala की ओर से मैं मनीष को बहुत बहुत बधाइयाँ देती हूँ कि आपको बहुत बहुत बधाई मनीष कि आप डेप्यूटी कलेक्टर के पद पर चयनित हुए हैं।
थैंक यू मैडम, अ, बहुत बहुत धन्यवाद आपको, आपने मुझे यहाँ पे आमंत्रित किया है और अच्छा लगा मैम आपसे मिलके। आप काफ़ी पहले आपसे मेरी मुलाकात हुई थी। इस तैयारी के दौरान शुरुआती क्लास मेरी आपकी एक क्लास में मैं रहा हूँ और एमपी के जो आपकी क्लास थी उसका मैं स्टूडेंट भी रहा हूँ। तो इतने समय के बाद और फाइनली सिलेक्ट होने के बाद अपने गुरु से मिलना काफ़ी अच्छा अनुभव होता है। तो बहुत बहुत धन्यवाद मैडम आपको।
एक्चुअली, uh, मनीष ने जैसा बोला, हाँ मैं हिंदी के अलावा मुझे याद है एमपी के मनीष स्टूडेंट रहे हैं मेरे। एमपी मैंने मनीष को पढ़ाया है, ऐसे बहुत सारे और भी सब्जेक्ट हैं जो मेरे द्वारा पढ़ाए जाते हैं इंस्टीट्यूट में ऑफलाइन। मेरे को याद है मनीष का एक इंसिडेंट, जैसे कि मनीष ने खुद ही बोल दिया ये बात, तो मनीष शायद डेमो में आए थे। मनीष एमपी का डेमो मनीष ने लिया था और जहाँ तक मुझे याद है कि हाँ मैम लास्ट तक पढ़ाएँगे, ये पढ़ाएँगे, कुछ ऐसे प्रश्न इन्होंने किए थे और इसके बाद इन्होंने एडमिशन लिया था, जिसके बारे में आगे शायद अभी बात होगी तो हम बात करेंगे कि कैसे टीचर्स को देखकर एडमिशन, कैसे बुक्स को देखकर, कोचिंग को क्लास में देखकर एडमिशन लेंगे। और मनीष की एक बात मुझे याद है कि ये पहली क्लास से ही बड़े सिंसियर बच्चे रहे हैं। मतलब मैंने बच्चों की कैटेगरी भी मैंने बनाकर रखी, 2 से 3 टाइप के बच्चे मनीष हम लोग जब आपको पढ़ाते हैं तो हम देखते हैं।
कि एक बच्चा होता है जो शुरू से लेकर अंत तक बिल्कुल सिंसियर होता है, दूसरा बच्चा होता है कुछ नटखट सा, शैतान सा, और तीसरा आता है जो माहौल बनाने आता है। लेकिन ऐसे बच्चे थोड़े कम होते हैं, क्योंकि मेरे को लगता है सब मध्यम क्लास के या मध्यम वर्गीय बच्चे हैं जिनके लिए एक रुपया भी बड़ा कीमती होता है। तो ऐसे बच्चे तो कम देखने को मिलते हैं, लेकिन कभी कभी देखने को मिल जाते हैं MPPSC की तैयारी में भी। तो उनमें से मनीष जो हैं वो पहले नंबर के बच्चे हैं जो हमेशा से मतलब बिल्कुल सिंसियर बच्चे के तौर पर रहे हैं। तो मतलब इनकी पढ़ाई का तरीका और सारी चीज़ें अभी हम आगे जानेंगे, ठीक है। सबसे पहले तो मनीष ये जानना चाहूँगी कि पहले के मनीष में और अब के मनीष में क्या बदलाव आ गया और आपको क्या चेंजेस लग रहे हैं कि एक स्टूडेंट और अब डिप्टी कलेक्टर मनीष जो बोला जा रहा है उसमें क्या चेंजेस लग रहे
मैम सबसे बड़ी मैम सबसे बड़ी बात तो मैम यह है कि अभी तो हम वो परिवर्तन को समझने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या क्या चेंजेस हुए हैं और काफ़ी कुछ चेंज हो चुका है पहले से। एक एस्पिरेंट से फाइनली एडमिनिस्ट्रेशन में जो हमारी प्रवेश हुआ है उसके बाद काफ़ी कुछ चेंज हुआ है। ख़ास तौर पर जो लोगों को हम हमको लेकर जो नज़रिया था उनका काफ़ी परिवर्तन आ चुका है मैम। पहले पहले हमको एज ए स्टूडेंट एक एस्पिरेंट के रूप में देखते थे तो वो रिस्पेक्ट हमको शायद नहीं मिलती थी, लेकिन अब जितने भी लोगों से मिलते हैं तो रिस्पेक्ट भी मिलता है, सम्मान भी मिलता है। ख़ास तौर पर अपने परिवार से, अपने जो आसपास का परिवेश है वहाँ के लोगों से जो हमको सम्मान और प्यार मिलता है मैम, वो काफ़ी बड़ा चेंजेस है। उसके अलावा जो हमारे दोस्त भी हैं वो भी अब आ, पहले जैसे नहीं रहे दोस्त भी, वो भी आ, दोस्त तो हैं हालांकि, पर डीसी डीसी बोलते हैं, तो काफ़ी मैम बहुत कुछ चेंज हुआ है इसके बाद।
हैं? और देखो ना, टीचर भी मतलब सम्मान इतना दे रहे हैं, माता पिता सम्मान, लेकिन मुझे ऐसा लगता है जैसे मनीष ने ये बात बोला कि पहले मैम बात अलग थी और अभी की बात अलग है। मेरे को भी ऐसे लगता है, इससे मेरे को एक चीज़ याद आ गई कि कुछ एस्पिरेंट जो होते हैं दो दो तीन तीन बार सेलेक्ट नहीं, मतलब मेहनत करने के बाद में सिलेक्शन नहीं हो पाता है, तो हम उनको बड़ा कम आंकते हैं। इस पूरी जर्नी में मेरे को ये समझ में आया कि हमको उनके साथ ऐसा व्यवहार या उनको कम नहीं आंकना चाहिए, जिसके बारे में अगेन हम बात करेंगे। मेरे को ऐसा लगता है कि आप जिस कंडीशन में वो बच्चा है, असफल हो रहा है, हम उसका सिलेक्शन नहीं हुआ इसलिए उसको एकदम से डिनाई कर देते हैं। तो हमारे पास दिमाग है, हमको थोड़ा सोच समझ के बात करनी चाहिए, मेरे को ऐसा लगता है, है ना?
बिल्कुल मैम। मैम मैं एक बात कहना चाहता हूँ इसमें कि जितने भी लोग साक्षात्कार के लिए चयनित होते हैं लगभग लगभग उनकी तैयारी समान होती है। आ, एक थोड़ा सा उस दिन की बात होती है, कुछ कॉम्बिनेशन भी काम करते हैं, कुछ दिन की किस्मत भी आपकी काम करती है, लक फैक्टर भी काम करता है। तो जो भी लोग साक्षात्कार देते हैं उन सभी में वो जो चयनित होते हैं ज़्यादा ज़्यादा अंतर नहीं होता है। और मुझे लगता है कि जिनका अभी चयन नहीं हुआ है वो निश्चित रूप से एक या दो अटेम्प्ट में चयन ले लेंगे। तो ऐसी मेरी सबको उनको शुभकामनाएँ भी है।
ओके, नेक्स्ट अगर मैं बात करूं मनीष, तो आप मतलब कहाँ से बिलोंग करते हैं, आप अपने बैकग्राउंड को बताएं, आपका गांव बताएं, कहाँ से आते हैं, मम्मी पापा के बारे में थोड़ा बहुत बताएं, भाई बहन कितने हैं, अपने पारिवारिक बैकग्राउंड को बताएं।
मैम मेरा जो निवास स्थान है, मैं मध्य प्रदेश के सीहोर ज़िले से आता हूँ और सीहोर ज़िले में खजूरिया कला मेरा गांव है। और लेकिन मैम मेरी जो पढ़ाई हुई है पूरी तरह से मतलब बचपन से लेके पूरा स्कूल मेरा मामा जी के यहाँ पे हुआ था। हमारे यहाँ मैम गांव में उतने अच्छे स्कूल थे नहीं, तो मामा का विशेष स्नेह था मेरे ऊपर, तो वो मुझे अपने साथ लेके गए और मेरी पूरी स्कूल की पढ़ाई वहाँ पे हुई है।
जी।
मेरे पिताजी खेती करते हैं और मम्मी जो है हाउस वाइफ है। और फैमिली में इसके अलावा दादा दादी जी हैं और हम मेरा एक बड़े भैया हैं, एक छोटा भाई है। बड़े भाई साहब का भी दो दिन दो महीने पहले ही सिलेक्शन हुआ है एनटीपीसी में, वो भी तैयारी कर रहे थे घर से।
अरे
और इसके अलावा छोटा भाई घर पे ही पापा की हेल्प करता है। और मैम एक नॉर्मल फैमिली है, सामान्य फैमिली, तो खेती करते हैं और वो खेती करते करते ही उन्होंने हमको पढ़ाया है और आज हम जहाँ तक पहुँचे हैं तो उन्हीं की ही मेहनत का ही परिणाम है मैम।
अरे वाह। आ, आपका जो गांव है, जैसे हम इसको बीच में रख लेते हैं ना, दिक्कत नहीं जाएगी। आपका जैसे जो गांव है उसमें आपने बताया पढ़ाई से रिलेटेड ज़्यादा उतनी सुविधाएं नहीं है, कहाँ तक स्कूल है वहाँ?
मैम जब मैं छोटा था उस समय वहाँ पे आठवीं तक स्कूल था। अब तो हालांकि मैम बारहवीं तक स्कूल हो चुका है, लेकिन कहीं ना कहीं क्वालिटी की बात होती है कि गांव में वहाँ पे आपकी एजुकेशन किस क्वालिटी की है। और दूसरा फिर ये था कि मेरे मामा चाहते थे कि हम तीन भाई हैं तो तीनों का बर्डन भी फैमिली पर रहता है, तो उन्होंने कहा कि एक को हम पढ़ाएंगे।
हम्म।
तो इस रूप में भी मुझे वो बचपन से उन्हें साथ में रखा। और केवल मैम स्कूल तक पढ़ाने की बात ही नहीं है, स्कूल के बाद जब मेरा स्कूल कंप्लीट हो गया तो उसके बाद आगे की पढ़ाई को लेकर ख़ास तौर पर सिविल सेवा के बारे में जो इन्फॉर्मेशन मुझे उनसे मिली, साक्षात्कार के दौरान भी उन्होंने मेरा काफ़ी मतलब गाइडेंस दिया है। तो मैम स्टार्टिंग की जर्नी से लेके तो फाइनल सिलेक्शन होने तक मामा जी निश्चित रूप से मेरे मार्गदर्शक रहे हैं। मैम
अच्छा, आ, एक चीज़ और, आपका कॉलेज कहाँ से हुआ?
मैम मेरा कॉलेज में स्कूल के बाद इंदौर आया था और मैंने इंदौर में होलकर साइंस कॉलेज से मेरा ग्रेजुएशन हुआ, कंप्यूटर साइंस में मैंने बीएससी किया।
जी।
इसके बाद मैंने मैम ग्रेजुएशन के बाद मैंने तैयारी स्टार्ट कर दी थी। तैयारी के साथ ही मैंने एमए भी किया हिस्ट्री से। और मैम जब मुझे लगा कि ये इंटरव्यू में मतलब अभी जो हमारा चल रहा है पीएससी का प्रोसेस कि काफ़ी टाइम लग रहा है इसमें और पता नहीं कितना समय और लगेगा, तो मैंने बीच में एक विकल्प के तौर पर नेट जेआरएफ भी क्वालिफाई किया हिस्ट्री से।
हाँ। <laughs> अरे वाह, बहुत बहुत बधाई उसके लिए भी।
Thank you madam.
आ, एक चीज़ और बताएं मनीष, जैसे आप, मैंने मनीष को पीएससी की तैयारी के दौरान ही देखा है, मिली हूँ दो बारी। जैसे मनीष ने बोला कि एक तो एमपी पढ़ाने के लिए, दूसरा आंसर राइटिंग वगैरह और इन सब चीज़ों के लिए जब हम एक और बार मिले, टेस्ट के लिए मिले, वहाँ पर थोड़ा सा इंटरेक्शन हुआ है। क्योंकि जब कभी भी आपका कोई स्टूडेंट ब्रिलियंट रहता है या जब कुछ अच्छा काम करता है तो उसके बारे में आपको पता है, उस स्टूडेंट के जाने के बाद में और उसकी टेस्ट कॉपी देखने के बाद में दो टीचर बैठ के कुछ बातें करते हैं। तो मनीष उनमें भी रहे, जैसे कि आपने अगर वीडियो नहीं देखा है तो एक राहुल सिवहरे सर का भी इंटरव्यू अपने Ruchi Dharman Pathshala में आया है। तो हमको याद है, हम राहुल सर के साथ में हमने मनीष की कई बारी बातें करी हैं कि इनकी कॉपी ऐसी रही है, और ना हमको पहले से अंदाजा था कि मनीष कोई ना कोई पोस्ट उठाएंगे, क्योंकि उस टाइम पे जब हम इनकी कॉपी देखते थे, कॉपी चेक हो रही है, आंसर राइटिंग के आंसर्स देख रहे हैं, तो एक टीचर को ना इतना अनुभव हो जाता है बच्चे के केवल आंसर देख के कि बच्चा कहाँ पर एग्जिस्ट करेगा। और इतना तो खैर हम ये चाह ही रहे थे कि मनीष डिप्टी कलेक्टर बनेगा, लेकिन मनीष ने मतलब तो बाजी ही मार दी। पूरे मेंस में सबसे ज्यादा नंबर मनीष के रहे, क्योंकि मनीष की राइटिंग, मनीष की आंसर राइटिंग स्किल, उनके लिखने का टू द पॉइंट जो तरीका था, जो आगे आने वाले वीडियो में हम मनीष से ही सीखेंगे, वो बड़ा ही अट्रैक्टिव था बच्चों। तो हमको पहले ही ये चीज अंदाजा हो गई थी कि मनीष यहाँ पर मेंस में इन है, इतना तो हमको तय था। लेकिन अब ये पूछना है कि क्या मनीष अपने एजुकेशन स्कूल और कॉलेज के दौरान भी ऐसे ही रहे, क्योंकि कॉलेज में तो हमने मनीष को नहीं पढ़ाया, तो स्कूल में आप कैसे स्टूडेंट थे मनीष?
मैम मैं स्कूल में पढ़ने में अच्छा था, मतलब जो बोलते हैं ना फेवरेट बच्चे होते हैं, तो मैं स्कूल में मैं फेवरेट था।
अच्छा, वहां पर भी मनीष फेवरेट ही था टीचर्स का। हाँ।
तो मैं मेरा स्कूल में भी अच्छा रहा था। कॉलेज में हालांकि मैम चूँकि मैं पहली बार छोटे टाउन से बड़े शहर इंदौर में आया, वो थोड़ा सा इंग्लिश का इशू रहा मेरे साथ बचपन से, तो कॉलेज में आके थोड़ा सा परसेंटेज डाउन हुए, पढ़ाई में थोड़ा सा लगा, लेकिन ठीक था मैम पढ़ने में। और स्कूल में तो मैं अच्छा रहा था मैम पढ़ने में।
अच्छा, एक बात और, आ, पिछले कुछ सालों में आ, ऐसा चल रहा है कि इंग्लिश मीडियम के रिजल्ट अच्छे आ रहे हैं, इंग्लिश मीडियम से बच्चे आ, बहुत अच्छा टॉप कर रहे हैं या ये कर रहे हैं। आपको मैं बता दूं, मनीष जो हैं वो हिंदी मीडियम से मेंस topper रहे हैं। मतलब ऐसा बिल्कुल नहीं है हम जो एक हवा बनाकर रख रहे हैं माध्यम का, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे स्मार्ट वर्क कर रहे हैं, इसीलिए उनका रिजल्ट अच्छा आ रहा है। मैं सही कह रही हूँ मनीष?
बिल्कुल मैम, बिल्कुल।
है ना? और हिंदी मीडियम वाले बच्चों में जैसे मैंने बताया, मनीष की कॉपी हमने देखा, इनका स्मार्ट वर्क उनकी कॉपी में दिख रहा था, तो वो रिजल्ट आपके सामने है। देखिए, ये मैं आपको बता रही हूँ एक साल पहले की, जब मनीष की मैंने टेस्ट की कॉपी देखी थी, शायद मनीष को ये भी नहीं पता होगा कि इसके पीछे उसके टीचर उसकी बातें कर रहे हैं, उसकी कॉपी को एक दूसरे को देख रहे हैं और दिखा रहे हैं। जी हाँ, आपके टीचर जब कॉपी चेक करते हैं तो उसमें पूरी गलतियां, आपके जो अच्छे आंसर हैं उसको, आपका जो बुरा लिखने का तरीका है, सबकी बातें करते हैं। और मनीष की कॉपी तब अच्छी थी। तो हिंदी मीडियम वाले बच्चे मुझे लगता है अगर टू द पॉइंट वैसे लिखेंगे तो बिल्कुल टॉप कर सकते हैं। और आपके सामने उदाहरण है टॉप करने का, FIRST RANK MAINS में सबसे ज्यादा नंबर। ठीक है, तो ये बिल्कुल आप भ्रम छोड़ दीजिए कि हिंदी मीडियम का सोर्स नहीं है, हिंदी मीडियम के बच्चों से अच्छा इंग्लिश मीडियम के बच्चे कर रहे हैं। मैं इस बात को डिनाई कर रही हूँ, जो भी बच्चा पढ़ेगा सिलेक्शन उसका होगा।
मैम बिल्कुल मैम, सिविल सर्विसेज में और ख़ास तौर पर mppsc के एग्ज़ाम में लैंग्वेज का उतना मैटर नहीं है। अगर आपने हिंदी से भी अपना सिलेबस कवर किया है और आप अच्छा लिखते हैं, मतलब लगातार आपने सिलेबस करने के बाद टेस्ट लिखे हैं और आपके आंसर राइटिंग अच्छे से इंप्रूव की है, तो आप नंबर लेके आ सकते हैं। मतलब मैं और भी लोगों को जानता हूँ जिनका चयन हुआ है और वो हिंदी माध्यम से ही है और बहुत अच्छा लिखते थे मैम।
बिल्कुल।
इंग्लिश में आ, कुछ लोग बोलते हैं कि राइटिंग स्पीड का इशू होता है, लेकिन जब से हमारा सिलेबस चेंज हुआ है तो इतना ज़्यादा अंतर अब नहीं रहा है। और ख़ास तौर पर एम में हिंदी माध्यम के लिए भी कंटेंट अच्छा अवेलेबल है, आप भी अच्छा काम कर रहे हैं मैम सब, और आपकी मतलब आपकी मेहनत की बदौलत ये संभव हो सका है, तो आपको बहुत बहुत thank you उसके लिए।
हम्म। Thank you. हाँ।
और मैम जो भी हिंदी माध्यम से अगर अपने सिलेबस को काम मतलब सिलेबस पे काम करते हैं, जो उनके वीक पॉइंट्स हैं, वीक टॉपिक्स हैं, उन पे उस पर काम करते हैं, नोट्स बनाते हैं और फिर उसके बाद उसकी आंसर राइटिंग करते हैं, तो निश्चित रूप से उनको हिंदी माध्यम का जो एक हुआ है कि हिंदी माध्यम से नंबर नहीं आएंगे, वो गलत बात साबित हो जाती है मैम।
बिल्कुल सही, मैं भी इस बात से एग्री करती हूँ। मनीष ने कहा कि आप भी अच्छा काम और ये सब चीज़ें, आपको पता है बच्चों, सीरियसली यहाँ पर मैं आपको बताऊं, मेरे लिए बड़ी ही अचीवमेंट की बात होती है जब मेरा क्लास का पढ़ाया हुआ बच्चा सेलेक्ट होता है। सीरियसली बता रही हूँ, हम इसके पहले ये इंटरव्यू सेशंस और ये सब नहीं कराते थे, क्योंकि पहले मेरे पास ऐसा कोई माध्यम नहीं था कि मैं मेरे क्लास के बच्चे, देखिए अकेले मेरी मेहनत नहीं है, मैं यहाँ पर हर टीचर को इंक्लूड करूँगी, क्योंकि अकेले आप दो सब्जेक्ट से सेलेक्ट नहीं हो सकते। हर टीचर का उतना ही कंट्रीब्यूशन है जितना मतलब मेरा रहा है, लेकिन ये चीज़ बोल रही हूँ कि थोड़ा तो कंट्रीब्यूशन मेरा है, तो वो अपने आप में मतलब बहुत प्राउड मोमेंट आता है। और जब बच्चा कोई topper निकल जाए उन सब्जेक्ट से जो आप मतलब मेन रोल अदा करते हैं, तो वो सीरियसली बहुत बड़े अचीवमेंट की बात होती है। तो उसमें से एक मनीष है, और मनीष के लिए तो मैं आपको मतलब शब्दों में बयान नहीं कर सकती, क्योंकि ये पहले से ही इतने सिंसियर, इतने शानदार किस्म के बच्चे रहे। मतलब अगर मनीष पीछे भी बैठे रहते थे क्लास में, तो अक्सर ये होता है पीछे बैठने वाले जो बच्चे होते हैं, चलो मैं बताती हूँ उनकी एक आपको इंसिडेंस। ये क्या करते हैं, कभी टिफिन खाते हैं, कभी कुछ करते हैं, है ना, पढ़ने में मन नहीं लग रहा, और दूर तक ना टीचर को ज़्यादा दिखाई नहीं देता। लेकिन मनीष अगर पीछे भी कभी बैठे रहते थे, तो जैसे अभी खड़े हैं ना मनीष बिल्कुल अलर्ट, बैठते भी इनको बिल्कुल अलर्ट थे, रीढ़ की हड्डी सीधी और निगाहें बिल्कुल सामने। इनका पढ़ने का तरीका ऐसा रहता था, बिल्कुल कैचिंग पावर। याद है मुझे ऐसा इंसिडेंस, टीचर से जब तक कोई चीज़ समझ नहीं आ रही पूछना, क्लास के बाद पूछना, आंसर राइटिंग चेक कराना, जहां लग रहा है ये टीचर हमारी इस कमजोरी को दूर कर सकता है, तो ये सारे काम करके फिल्टर होकर मनीष आपके सामने खड़े। टेस्ट में भी हर टीचर से पूछना कि कैसे लिखें, कैसे आंसर लिखें, हिंदी में कैसे लिखें, एमपी में कैसे लिखें, हिस्ट्री में कैसे लिखें, ज्योग्राफी में कैसे लिखें। मनीष हमेशा से ही ऐसे रहे हैं, और स्कूल में भी मनीष ने बता दिया वो वैसे ही रहे हैं, तो आज भी इनका परिणाम मतलब दिख रहा है। आगे भी हम उम्मीद करेंगे कि आप अपने प्रशासनिक कार्यों का निर्वहन भी इतनी ही ईमानदारी के साथ करें जितनी ईमानदारी से पढ़ाई कराएं।
मैम आपने जो सब कहा वो आपका बहुत विशेष स्नेह है। बाकी हम ठीक है, हम बैठते थे क्लास में और क्लास में होती है बहुत सारे बच्चों के साथ मस्ती भी करते हैं, और लेकिन मैम आपका ध्यान होता है, टीचर्स का ध्यान होता है बच्चों पे, वो ध्यान रखते हैं बच्चों का, और ख़ास तौर पर टीचर्स की मेहनत ही होती है। हम भी मेहनत करते हैं, लेकिन मेन जो सहयोग होता है वो टीचर्स के होता है। तो हम आज यहाँ पे खड़े हैं जो बने हैं तो हम आप जैसे टीचर्स की वजह से ही बने हैं।
Thank you Manish. Manish एक बात और बताओ, ये जो पीएससी की तैयारी का मन में जो ख्याल आया था वो कहाँ से आया था? पहली बार ऐसा कब लगा था कि नहीं यार मेरे को भी पीएससी करना है, कैसे आया था ये ख्याल?
मैम अ, मतलब एकदम ऐसे कि अ, एक पॉइंट से शुरू हुआ ऐसा कुछ नहीं था मैम। मैं जब ट्वेल्थ में था उस समय मेरी टीचर ने मेरे को बताया था कि इस तरह की सर्विसेज होती है जब वहाँ पे करियर ऑप्शन देखने की बात होती है तो।
हम्म, हम्म।
पर मैं उतना अट्रैक्ट उस टाइम पे नहीं था। फिर मैं जब ट्वेल्थ पास आउट होने के बाद जब इंदौर में आया था तो एक दो लोगों ने कहा कि सिविल सेवा की तैयारी करनी चाहिए, तो मैं एक जगह तैयारी करने के लिए गया था। तो उसकी फ़ीस बहुत ज़्यादा थी, तो मुझे लगा कि यार ये हमारे लिए नहीं है।
<laughs>
तो फिर मैंने पहले ग्रेजुएशन किया। ग्रेजुएशन के बाद मैं इंदौर से ही मैंने ग्रेजुएशन किया है मैम। तो उस दौरान मुझे कुछ सोर्सेज मिले कि हाँ हम कम संसाधन में भी और अच्छे से तैयारी कर सकते हैं।
हाँ। बिल्कुल।
तो मेरा ग्रेजुएशन ख़त्म हुआ था मई 2018 में और मैंने मैम जुलाई से तैयारी स्टार्ट कर दी थी। तो जुलाई 2018 में मैं कोचिंग स्टार्ट करने के बाद से मैं लगातार तैयारी करता रहा। 2019 का मैडम मेरा पहला प्रयास था और उसमें मेरा साक्षात्कार के लिए चयन भी हुआ है। और 2020 में मेरा दूसरा प्रयास था जिसमें मेरा चयन हुआ है फाइनली।
मनीष से एक रिक्वेस्ट करें क्या? 2020 में मनीष ने मेन स्टॉप कर दिया है, तो मनीष 2019 में फिर से इंटरव्यू देने वाले हैं कि आप लोगों के लिए एक पोस्ट छोड़ दें।
मैम अ, मैं अभी इस बारे में मेरे टीचर से बात कर रहा हूँ कि क्या सही ऑप्शन रहेगा इसमें। और मैम रही बात 2020 में पोस्ट की, तो वो तो अगर मैंने छोड़ी तो कि, किसी को तो मिल ही जाएगी मैम। तो अ, मैं और देखता हूँ देखता देखूँगा मैं इसमें कि क्या हो सकता है और भी अच्छा।
<laughs> नहीं नहीं, ये हम मजाक कर रहे थे सिर्फ बच्चों की तरफ से। आ, एक चीज और मनीष, आपने जैसा कि बताया आपने ग्रेजुएशन के दौरान ही तैयारी स्टार्ट कर दी थी।
मैम सॉरी मैम, मैंने ग्रेजुएशन के बाद तैयारी स्टार्ट की थी मेरा, क्योंकि मैम मेरी उस टाइम एज नहीं थी।
अच्छा।
मतलब जो MPPSC में फॉर्म भरने की डेट होती है 21 साल होनी चाहिए आपकी।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो मैं जब ग्रेजुएशन हुआ था मेरा उस समय मेरी एज 19 साल थी।
अच्छा।
तो फिर मेरे पास एक साल का गैप था, तो मैंने ग्रेजुएशन ख़त्म होने के बाद अ, अगले महीने से तैयारी प्रारंभ कर दी थी।
बहुत बढ़िया।
एक साल तक मैंने तैयारी की और मैं मेरी किस्मत अच्छी थी कि मेरी तैयारी मेरा मेरा, मेरा कोर्स कंप्लीट हुआ, सिलेबस कंप्लीट हुआ और हमारे 19 का सिलेबस आ वो नोटिफिकेशन आ गया था मैम।
अच्छा, अब हम मनीष से ये पूछते हैं, ये तो मनीष की तैयारी की जर्नी हुई। मनीष ने प्री, मेंस और इंटरव्यू में तैयारी कैसे कैसे करी, हम बिल्कुल विस्तृत रूप से जानना चाहते हैं। पहले हम तैयारी की बात करेंगे बच्चों, उसके बाद जो आपके प्रश्न है वो हम मनीष से पूछेंगे। जो बहुत सारे बच्चों ने प्रश्न किए हैं कि मैम ये प्रश्न है, ये प्रश्न है, तो ये प्रश्न के लिए मैं भी एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी, लेकिन अभी हम बच्चों से मत लेते हैं, उनके अकॉर्डिंगली मत लेते हैं, क्योंकि क्या होता है कई बार नो डाउट मनीष ने जैसा बोला कि मैम आप लोगों ने पढ़ाया, आप लोगों की मेहनत है और आपने जो बताया वो करके हम यहाँ बने, लेकिन ये बन गए ना, तो आप ये सुनेंगे बने व्यक्ति से तो शायद मुझे ऐसा लगता है वही वाली बात होती है ना कि स्टाम्प लग गया, थप्पा लग गया अब, कि अब तो ये सही हो गया। तो वही चीज के लिए पहले ये प्रश्न हम मनीष से करेंगे, बाद में मैं एक वीडियो भी इस पर बनाऊंगी बाद में कि कैसे तैयारी करना चाहिए। जो सारे बच्चों का एक कंक्लूजन वीडियो रहेगा वो लास्ट में मैं आपके लिए बना के जरूर अपलोड करूंगी। तो सबसे पहले हम मनीष से ये पूछते हैं कि मनीष, प्रीलिम्स की तैयारी का आपकी क्या स्ट्रेटेजी रही, कैसे क्या आप पढ़ते थे प्रीलिम्स के लिए?
मैम मेरा ग्रेजुएशन पूरा होने के बाद मेरे पास एक साल का समय था, तो सबसे पहले मतलब जिससे मैंने बात की थी, जो, जो भी मेरे सीनियर थे, तो उनका ये कहना था कि MPPSC की एग्ज़ाम क्लियर करने के लिए आपका मेंस अच्छा होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
सबसे पहले मैंने मेंस का सिलेबस पढ़ा था मैम, मैंने मेंस की तैयारी की, उसके बाद फिर मैंने प्रीलिम्स का सिलेबस पढ़ा, आ, सारे जो भी उसमें टॉपिक्स हैं सबको मैंने कोचिंग के थ्रू कंप्लीट किया।
हम्म।
उसके बाद मैम, उसके बाद जब हमारी कोचिंग कंप्लीट हुई थी उसके तुरंत बाद नोटिफिकेशन आ गया था, तो हमारे पास फोर्टी फाइव डेज़ थे तैयारी करने के लिए। तो मैम उसके बाद जो हमारा सिलेबस था, जो प्रीलिम्स का डिफाइन था 2019 के सिलेबस में, मैंने सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयारी की। और दूसरी बात फिर मैम मैंने जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखे थे, मतलब लगभग पाँच साल के पाँच साल के मैंने क्वेश्चन देखे, तो उसमें मैं मुझे मुझे लगा कि जो एमपी का वेटेज है सबसे ज़्यादा है। और रिसेंटली हम देखें तो 2019, 20, 21 और 22 में तो लगभग thirty thirty five question MP के रहे थे।
बिल्कुल।
तो मैंने मैम मेरा फोकस एमपी पे था कि प्रीलिम्स निकालना है तो आपको एमपी आपका अच्छा होना चाहिए। तो मैम सबसे पहले मैंने एमपी को स्ट्रॉन्ग किया, उसके जो भी नोट्स थे उनको प्रिपेयर किया, ऑब्जेक्टिव लगाए बहुत सारे और बार बार रिवीजन किया उसका। इसके बाद मैम हमारे जो प्रीलिम्स के सिलेबस है उसमें जो स्टेटिक सब्जेक्ट हैं उसके क्वेश्चन भी आते हैं, लेकिन उनकी मात्रा कम होती है।
हम्म।
जो मिसलेनियस सब्जेक्ट्स हैं जैसे कि art and culture, sports, currents, तो मेरा फोकस प्रीलिम्स में इन्हीं चीज़ों पे था कि मैं ऐसे क्वेश्चन या ऐसा ऐसा टॉपिक जो बहुत छोटे हों और लेकिन नंबर अच्छे आते हैं उनमें, तो उनको पहले तैयार किया।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
और मैम चूँकि मैंने मैं पहले मेंस पढ़ा था तो जो स्टैटिक सब्जेक्ट थे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, मेरे उससे कवर हो गए थे।
हम्म। बिल्कुल।
और मैम एक फिनिशिंग टच देने के लिए मैंने मैम लूसेंट की भी बहुत हेल्प मिली मेरे को, क्योंकि लूसेंट में बहुत कंसाइज वे में पूरा प्रीलिम्स के बहुत सारे क्वेश्चन आपको मिल जाते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो सबसे पहले वही कि जो हमारे ऐसे टॉपिक्स हैं कि बहुत कम तैयारी में हम अच्छे नंबर ला सकते हैं, उनको प्रिपेयर किया, लूसेंट से प्रिपेयर किया और फिर बाद में जो हमारे स्टैटिक सब्जेक्ट्स हैं उनको तैयार किया।
हाँ, वो तैयार किया।
बिल्कुल
बहुत बढ़िया, मतलब बिल्कुल जेन्युइन। आपने कोई बड़ी बड़ी बुक पढ़ी प्रीलिम्स के लिए कि जैसे पॉलिटी के लिए?
मैम। मैम बस
अब देखो मनीष ने भैया लूसेंट का नाम ले दिया, तो एक बार पूछ ही लेती हूँ मैं मनीष से कि मनीष, आपने एम लक्ष्मीकांत प्रीलिम्स के लिए तो नहीं पढ़ी?
<laughs> सॉरी मैम, मेरे को पढ़ने का टाइम ही नहीं मिल पाया उसको। और जे
नहीं, मनीष को ये लग रहा है मैं डांट रही हूँ, मैं नॉर्मल पूछ रही हूँ, पढ़ी कि नहीं पढ़ी, क्लास खत्म, अब आप डिप्टी कलेक्टर हो।
नहीं नहीं पढ़ मैम नहीं पढ़ पाया था मैं उसको। एक्चुअली मैम पर्सनली मुझे लगता है कि हमारे जो MPPSC के जो पेपर आते हैं, चाहे वो प्रीलिम्स के हों चाहे मुख्य परीक्षा के हों, उसमें क्वेश्चन का स्तर उस लेवल का नहीं है कि हमको बुक से ही पढ़ना पड़े। और आप जैसे टीचर मेहनत करते हैं, बुक्स को पढ़ने के बाद आठ बार पढ़ने के बाद दस बार पढ़ने के बाद नोट्स बनाते हैं, तो नोट्स सफिशिएंट हैं। और नोट्स में हमारे पास ये होता है कि हम चार सौ पेज के एक बुक पढ़ने से अच्छा है कि हम हमारे नोट्स जो हैं सौ पेज के उनको चार बार पढ़ लें, तो हमारे तक जो तथ्यात्मक जानकारी है वो काफ़ी इम्प्रूव होगी।
बिल्कुल।
और हमारे प्रीलिम्स में मैम एक जो हमारी वो है कि आप सटीकता के साथ सॉल्व करें, उसके लिए आपका रिवीजन बहुत होना ज़रूरी है।
रिवीजन।
तो इसके लिए आप नोट्स से प्रिपेयर कर सकते हैं और सफिशिएंट है। अगर हम हमारे जो प्रॉपर नोट्स हैं और कोई भी मार्केट में जो भी अवेलेबल नोट्स हैं आपके सिलेबस को कवर करते हैं तो उसमें से क्वेश्चन बनते हैं।
नोट्स की जब ये बात चल रही है तो मार्केट में अभी मुझे ऐसा लगता है बच्चों कि इतने नोट्स हैं, इतने नोट्स हैं कि हम खुद ही भ्रमित हो रहे हैं। क्योंकि आपने बोला बहुत सारे नोट्स अवेलेबल हैं, वो वैसी ही कहानी हो गई।
बिल्कुल मैम।
मेरे को याद है चौदह में नोट्स ही नहीं थे, सिलेबस कैसे कवर करना है, क्या करना है, जब सिलेबस प्रिपेयर हुआ था तो हम बड़े परेशान होते थे। मुझे लगता है अभी भी वही सिचुएशन है, क्योंकि इतने नोट्स हैं कि अब ये परेशान हो रहा है कि कौन से नोट्स प्रेफर करें। तो मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी, आपने नोट्स का चयन कैसे करा था?
मैम मैं नो डाउट कि मैम हम जब मार्केट में देखते हैं तो हर कोचिंग के नोट्स हैं, अलग अलग पब्लिकेशन के नोट्स हैं, वो सभी अच्छे हैं और सभी में कुछ ना कुछ कमियां भी हैं। अ, मेरे को लगता है कि हमने जिस भी टीचर से पढ़ा है अ, सबसे पहले तो हम उसी को वरीयता दें, क्योंकि हमने उनसे पढ़ा है, हमको उनकी लैंग्वेज पता है, उनकी जो अ, हमको जो उनने पढ़ाया था टॉपिक वो उसी पे हमें नोट्स में मिल जाता है, तो हमारा प्रेफरेंस वो होना चाहिए।
वेरी गुड, बिल्कुल।
पहली बात तो ये। दूसरा मैम कि हमने सिलेबस पूरा पढ़ लिया है, अब उसके बाद हम आत्मावलोकन करें इस बात का कि जो हमारे पास नोट्स अवेलेबल हैं क्या वो हमारे सिलेबस की डिमांड पूरी करते हैं। अगर उसमें कोई कमी दिखती है तो उसके लिए हम दूसरे नोट्स की हेल्प ले सकते हैं।
बिल्कुल।
और उसमें भी मैम अ, मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप जब किसी नोट्स को देखें तो उसकी लैंग्वेज देखें सबसे पहले कि लैंग्वेज कैसी है। ये लैंग्वेज का बहुत इम्पोर्ट मतलब बहुत इम्पैक्ट पड़ता है आपकी तैयारी पे।
बिल्कुल।
अगर नोट्स की लैंग्वेज ईजी वे में है, आपको समझ आती है, तो आपके लिए पढ़ना बर्डन लगता है फिर वो, और ईजीली याद होता है। दूसरा फिर ये कि मैम कोई भी नोट्स अगर आपके अ, जो टॉपिक है उसको एट्टी नाइन्टी परसेंट भी कवर करता है तो आपके लिए सफिशिएंट है वो, क्योंकि लगभग इतने क्वेश्चन वहाँ से बन जाते हैं।
बिल्कुल।
तो आप मार्केट में कोई सा भी सोर्स ले सकते हैं आपकी तैयारी के, या फिर जो भी आपके पास अवेलेबिलिटी ना हो उसको देख के ले सकते हैं।
हम्म।
पर फिर भी मैम यह है कि आपने नोट्स लिए हैं तो बहुत ज़्यादा वेरियस सोर्स ना रखें, एक टॉपिक के लिए सिंगल नोट्स।
बिल्कुल।
और हो सके तो अगर हमको दो सोर्स से पढ़ना भी है तो पहले पढ़ लें उनको और दोनों को फिर कंसाइज करके एक ही में कर लें, ताकि हम जब लास्ट में तैयारी करें तो हमारे पास भटकाव ना हो।
बहुत बढ़िया। बिल्कुल, बहुत बढ़िया। मतलब पूरा डायरेक्शन आज हम मनीष से लेंगे। मतलब प्रीलिम्स के लिए अगर मैं इसको कंक्लूड करूं तो एमपी का आप सोर्स बताएं, एमपी कैसे कहां से करी थी आपने?
मैम एमपी पहले तो हमने आपसे ही पढ़ा था सबसे पहले तो। दूसरा मैम अ, जब मेरी कोचिंग कंप्लीट हो गई थी तो जो कोचिंग के नोट्स थे मैंने पहले उनसे ही पढ़ा और मैंने लगातार दो प्रीलिम्स उन उन्हीं नोट्स से दी थी।
नोट्स। हाँ। अरे वाह।
लेकिन मैम चूँकि होता है कि एमपी लगातार उसमें सब्जेक्ट चेंज होते, मतलब हमारे डाटा चेंज होते रहते हैं, तो हमको जो हमारे नोट्स हैं उसको अपडेट करते रहना चाहिए।
डेटा चेंज होता है। बहुत
या तो हम उसमें अपडेट करें या फिर एक या दो एग्ज़ाम के बाद हम नए नोट्स ले लें जो हमने पुराने पढ़े थे लेकिन उसमें डाटा अपडेटेड हो, तो बस हम उसी को लगातार तैयार करते रहें।
बहुत ध्यान से सुनिए बच्चों ये बात, क्योंकि मतलब मनीष मतलब बिल्कुल एक तह पर जाकर बता रहे हैं, क्योंकि क्या होता है तैयारी के दौरान हमको एक से डेढ़ साल तो लग ही जाता है, क्योंकि प्रीलिम्स से लेकर मेंस तक की, और अभी का तो कहानी छोड़ ही दो अब, लेकिन मुझे लग रहा है पीएससी अब ट्रैक पर आ गई है, अब डेढ़ साल लगेंगे, अब चार साल तो नहीं लगेंगे जैसे लगे थे अभी।
बिल्कुल मैम। बिल्कुल बिल्कुल।
तो इस दौरान बहुत सारे डेटाज जो हो जाते हैं वो चेंज हो जाते हैं, तो आपको अपने नोट्स को अपडेट करना है। भले ही आपने कोचिंग करी थी, जैसे मनीष कोविड के पहले के स्टूडेंट हैं, फ्रेंकली मैं आपको बता रही हूँ, तो इस दौरान बहुत सारे डेटा चेंज हुए, लेकिन कॉन्सेप्ट चेंज नहीं होते बच्चों, याद रखना। और टीचर आपको ये बात सिखा देता है क्लास में ही कि कैसे आपको चीजों को अपडेट करना है, और पढ़ते पढ़ते ये नॉलेज आपके अंदर खुद ही आ जाता है कि आप चीजें कैसे अपडेट करेंगे। इतना आप अगर ईमानदारी से तैयारी करते हैं, आपके अंदर इतना नॉलेज आ जाएगा कि जहां डेटा लिखे हैं, जो भी करंट अफेयर्स है, आपने टेस्ट लगाया है, लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर देखे हैं, तो आप उसको अपडेट करिए, काट दीजिए उसको, नया बना दीजिए, या एक नया ही नोट्स आप उसी टीचर का या जहां से भी आप जो नोट ले रहे हैं उसी का अपडेटेड नोट्स ले लीजिए। यही बात बोला। और उसके बाद एमसीक्यूज, सेकंड बात इन्होंने बोली, एमपी के नंबर ऑफ एमसीक्यूज प्रीलिम्स के लिए लगाए। एमसीक्यूज कैसे लगाए थे आपने?
मैम अ, पहले तो हम पढ़ते हैं किसी नोट से, और नोट्स पढ़ने के बाद मार्केट में जो भी एमसीक्यू की बुक अवेलेबल है सभी अच्छी हैं और सभी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स हैं, क्योंकि एमपी में हमको बेसिकली देखने को मिलता है कि बहुत सारे क्वेश्चन में डाउट्स रहते हैं कि उनके लिए हमको डबल डबल सोर्स मिलते हैं, डबल डबल फैक्ट मिलते हैं, तो उन क्वेश्चन पे ज़्यादा फोकस ना करें, क्योंकि अ, हमारा MPPSC का अ, रहा भी है कि कुछ क्वेश्चन हटते भी हैं और ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं, नॉर्मल क्वेश्चन आते हैं जिनमें ज़्यादा डाउट, जिनमें ज़्यादा विवाद ना हो।
हाँ, बहुत बढ़िया,
अगर होते भी तो वो क्वेश्चन या तो हट जाते हैं या उनमें एक से ज़्यादा आंसर सही होते हैं। तो उन क्वेश्चन को छोड़ते हुए मार्केट में जो भी एमसीक्यू बुक अवेलेबल हो, जिसकी लैंग्वेज आपको अच्छी लगती हो और आपको लगता है कि हाँ ये मेरी एमपी की जो डिमांड है उसको नाइन्टी परसेंट ही पूरी करती हो, तो उसको आप लगा लें। मतलब मैम मुझे लगता है कि अगर आपको प्रीलिम्स निकालना है तो आप नोट्स पढ़िए, ऑब्जेक्टिव लगाइए, फिर नोट्स पढ़िए, फिर ऑब्जेक्टिव लगाइए।
बहुत बढ़िया,
वो पूरी तैयारी के दौरान चलते रहना चाहिए, क्योंकि मैम ऑब्जेक्टिव जब लगाते हैं हम तो तथ्यात्मक जानकारी सुधरती है हमारी, और ये जो जानकारी है प्रीलिम्स में तो काम आती है, लेकिन जब हम मध्य प्रदेश पढ़ते हैं तो पेपर पेपर वन, पेपर टू दोनों में काम आती है मैम।
बिल्कुल।
तो तथ्यात्मक जानकारी के लिए लगातार एमपी के नोट्स पढ़ना चाहिए और फिर रिपीटेडली उसके एमसीक्यू लगाने चाहिए मैम।
मेंस की तैयारी क्या कैसी रही, पेपर वन से लेकर पेपर सिक्स तक पूरा?
मैम मैम मेंस के लिए अ, जब मैंने कोचिंग की थी तो पहले मैंने अ, मैंने पूरा सिलेबस पढ़ा कोचिंग से, और कोचिंग के साथ जितना अ, मेरे से मतलब संभव हो सका उतना मैंने कवर करने की कोशिश की, लेकिन छः छः घंटे की क्लासेस होती है तो बहुत कुछ छूट जाता है।
ठीक है।
तो जब भी हमारा मेंस का सिलेबस कंप्लीट हो या हमारी कोचिंग कंप्लीट हो तो हमको एक दो महीने का टाइम देना चाहिए खुद को, इस बात के लिए कि पूरे सिलेबस में से हमने क्या हमको ऐसा सब्जेक्ट है जो हमको अच्छे से पता है, हम इनको आसानी से जो नोट्स अवेलेबल हमारे पास हैं उनसे कर लेंगे।
हम्म,
और जो कुछ टॉपिक ऐसे हैं या कुछ यूनिट्स ऐसी हैं कि आ, हमने कोचिंग से पढ़ने के बाद भी सेटिस्फेक्शन उसमें नहीं मिला है, तो उन नोट्स पे, उन टॉपिक्स पे हमको काम करना है और एक दो सोर्सेज पढ़ने हैं और उनके या हो सके तो नोट्स तैयार करने हैं।
ठीक।
तो पहला काम हमारा ये होता है कि हम सिलेबस को अच्छे से कवर कर लें मेंस का, सभी सब्जेक्ट का।
हम्म।
और उसके बाद मैम जब ये कंडीशन आती है कि हमारा सिलेबस कंप्लीट हो गया है, हम क्वेश्चन देखते हैं और क्वेश्चन देख के लगता है कि इसके बारे में कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन मेरे पास है, उसके बाद हमको फिर आंसर राइटिंग या फिर टेस्ट देने स्टार्ट कर देना चाहिए।
हम्म। हाँ।
और मैम जैसे पेपर वाइज बताना हो कभी तो सबसे पहले मुझे लगता है कि हम पेपर फोर और फाइव को कंप्लीट करें, क्योंकि जो पेपर फोर और फाइव है ये इसका सिलेबस बहुत लिमिटेड है और हमको लिखने के लिए पूरा टाइम मिलता है। तो हम इसके जो टॉपिक जितने भी दे रखे हैं उनको डिटेल में पढ़े अच्छे से और उनके हो सके तो दोनों के नोट्स बना लें, क्योंकि मैम सिलेबस बहुत छोटा है, एक बुकलेट में आसानी से आ जाता है।
बिल्कुल।
तो उसको हम जितना बार बार रिवीजन करेंगे, क्योंकि जैसे पेपर फोर है उसमें आपको थिंकर्स की बुक्स का नाम, कोट्स, उनके जो भी विचार हैं वो आप लिखेंगे तो आपके इम्पैक्ट जो आंसर राइटिंग का बढ़ता है।
बिल्कुल।
तो हम इन चीज़ों को नोट्स में ऐड कर सकते हैं और बार बार रिवीजन करेंगे तो हमारा वो उसमें मार्किंग बढ़ जाएगी। और मैम साथ ही हिंदी जो है पेपर फाइव वो भी पूरा फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, मतलब अगर हमने हिंदी में अच्छे से काम किया है तो मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा स्कोरिंग सब्जेक्ट हो सकता है हिंदी।
मैं हमेशा बोलती हूँ, पहले हिंदी के लिए मैं जब क्लास इन लोगों की लेती थी तो पहले मैं बोला करती थी कि मिनिमम डेढ़ सौ नंबर। बस आप एक बारी अभी मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की आंसर शीट आ जाएगी, तब मुझे लगता है कि इस बार कुछ बच्चों ने डेढ़ सौ नहीं मिनिमम, मुझे ऐसा लग रहा है मनीष कि 170 के अराउंड बच्चों ने नंबर टच करे होंगे, क्योंकि बहुत अच्छी तैयारी करी है बच्चों ने हिंदी की।
बिल्कुल मैम।
और अगर आप इतने अच्छे नंबर 200 में से ला रहे हैं, फोर्थ पेपर में भी 150 के अराउंड बच्चे होंगे ही, क्योंकि मुझे याद है मनीष की कॉपी अगर मौका मिला जैसे तो हम देख भी लेंगे, या जब एक बार नंबर आए उसके बाद हम उस बात पे और एक वीडियो बना लेंगे, डिस्कशन कर लेंगे कि ये तीन सब्जेक्ट ने आपको रैंक दिलाई है, सिलेक्शन नहीं बेटा, रैंक। फोर फाइव सिक्स ये तीनों आपको, जैसे हर आपने एक कॉमन देखा होगा, जितने भी topper यहाँ पर आ रहे हैं उनकी स्ट्रेटेजी, पढ़ने का तरीका भले ही अलग है, पढ़ने का समय भले ही अलग है, लेकिन अगर आपने देखा होगा एक कॉमन चीज निकाली होगी तो स्ट्रेटेजी सेम है।
बिल्कुल मैम।
फोर फाइव सिक्स इन्होंने पहले कवर किया है, ठीक है। और अगेन ये लास्ट में होते हैं तो इनका इम्पैक्ट जो रहता है, मतलब वन टू थ्री का इम्पैक्ट इन पर पड़ता है, और इनके हमारे पास शॉर्ट नोट्स ही रहते हैं, उस दौरान हम थक जाते हैं, थकान रहती है, कई बारी एक स्ट्रेस रहता है, तो जो हमारे इजी सब्जेक्ट रहते हैं उनको हम गड़बड़ कर लेते हैं। तो इनके सबसे पहले मनीष ने नोट्स बनाकर रखा था और इतने से प्रिसाइज नोट्स, मतलब आप, मुझे लगता है कि फोर फाइव जो नोट्स हैं इनके, ये मुश्किल से तीस चालीस पेज में या एक छोटी सी बुकलेट में आ गए।
मैम मेरे हिंदी के नोट्स मैंने बहुत कंसाइज बनाए थे क्योंकि हम हिंदी को दो पार्ट्स में पढ़ सकते हैं। एक पार्ट्स हमारा वो है कि जिसमें उसके बेसिक ग्रामर चीज़ें, वो हमको कि हम तीस चालीस पेज में आ गई हमारी, हम उसको याद करेंगे बार बार।
याद कर बिल्कुल।
फिर एक होता है कि जो लंबी लंबी चीज़ें हैं, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, उनको एक पार्ट में कि उनको हमको डेली पढ़ना पड़ता है।
वेरी
तो हम इस तरह से अगर पढ़ेंगे तो जो बर्डन लगता है हिंदी का कि एक रात में इतनी सारे पारिभाषिक शब्दावलियाँ हैं, लोकोक्तियाँ हैं, मुहावरे, वो एक दिन में याद नहीं होते, वो थ्रू आउट द जर्नी आपको तैयार करने पड़ते हैं। तो आपको पहले से डिसाइड करना पड़ता है कि हम हिंदी को कैसे पढ़ेंगे।
एक बच्चे ने कमेंट किया था, मैं पारिभाषिक शब्दावलियां याद करवा रही हूँ, उसकी मैंने 500 सीरीज, 500 वर्ड्स की सीरीज चलाई है। बच्चों, पारिभाषिक शब्दावली लगभग तीन आती हैं, तीन से चार आती हैं अभी जो है, पहले पांच आया करती थी और इनका वेटेज इतना ही रहेगा और एक दिन में याद नहीं होती।
बिल्कुल।
तो बेटा आपका आंसर शायद आपको मिल गया होगा कि मैं ये सीरीज क्यों चला रही हूँ, क्योंकि ये याद करने में आपको हेल्प होगी, क्योंकि आप एक बार ही मुझसे सुन लेंगे और वो अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज है जो कहीं ना कहीं आई हुई है। तो वो आपका आंसर शायद मनीष ने ही दे दिया कि पारिभाषिक शब्दावली, लोकोक्ति, मुहावरे, विलोम, तत्सम, तद्भव, यही स्ट्रेटजी अपनाई है, कुछ भी अलग नहीं किया है। याद करने वाले सब्जेक्ट अलग, समझने वाले अलग, और उसके बाद में छोड़ने वाले या भगवान की दया पर या एक लॉजिकल एबिलिटी से सॉल्व करने वाले क्वेश्चन अलग। यही एक फंडा इन्होंने अपनाया, बिल्कुल सही। ठीक है, अब इसके बाद मनीष मुझे ये बताओ कि वन टू के लिए अगेन क्या बुक प्रेफर करी, क्या नोट्स प्रेफर करे?
बिल्कुल। मैम पेपर फोर और फाइव कंप्लीट होने के बाद फिर मैंने सीरीज़ में किया था क्योंकि मैम उस टाइम मेरे पास एग्ज़ाम थी नहीं, तो मेरा काम था कि बस मैं वन टू थ्री को करूँ।
हम्म।
तो पहले मैम मैंने पेपर वन को कंप्लीट किया। हालांकि मैम पेपर वन के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि हमारा एग्ज़ाम के दिन भी पहला दिन होता है और हम उसको आठ दिन पहले से अच्छे से रिवाइज़ कर सकते हैं।
बहुत बढ़िया।
तो अगर हम चाहें तो हिस्ट्री, ज्योग्राफी इनको नोट से पढ़ सकते हैं हम। लेकिन मैम इसमें भी जैसे अभी हमारा जो नया सिलेबस आया है, अब उसमें पेपर वन के पार्ट वन में रियासत वाला जो चैप्टर है, अब वो पूरा तथ्यात्मक है, मतलब उस और उसको हम आसानी से तीस चालीस में याद कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह की चीज़ें हम नोट्स बना सकते हैं उन, उनके कि जो हमारा तथ्यात्मक जानकारी है कि रियासत थी, इसमें कौन कौन से राजा हुए और क्या इनका सीक्वेंस रहा, तो इनके हम नोट्स बना सकते हैं।
हम्म। हाँ।
और जो बाकी लोग बाकी सब्जेक्ट हैं, जैसे हमारा पूरा बाकी हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, हम उनको जो हमारे क्लास नोट्स हैं या फिर जो भी कोचिंग के नोट्स हैं उनसे पढ़ सकते हैं उनको।
हाँ।
और उसके बाद मैम पूरा फोकस था पेपर टू पेपर थ्री पे, क्योंकि मैम होता क्या है जब हम एग्ज़ाम देने आते हैं तो पेपर वन हमारा होता है ठीक हो जाता है क्योंकि हम अच्छे से रिवाइज़ कर पाते हैं उसको। लेकिन पेपर टू पेपर थ्री बहुत लेंदी होता है और अभी जो नया सिलेबस है इसमें तो बहुत डाइवर्सिफिकेशन कर दिया है पेपर टू पेपर थ्री में।
हम्म।
तो पेपर टू और पेपर थ्री में बहुत काम करने की ज़रूरत पड़ती है। तो मैम जो उन्नीस का सिलेबस था उस टाइम मैंने मेरा सिलेबस ख़त्म होने के बाद जब मैंने देखा तो मुझे लगा कि मेरा इकोनॉमिक्स कमज़ोर था और हेल्थ एजुकेशन मेरा कमज़ोर था। तो मैंने दोनों को कम से कम बीस दिन तक पढ़ा अच्छे से, उनके नोट्स बनाए और अच्छे से प्रिपेयर कर लिया उनको। तो इस तरह से हम पेपर टू और पेपर थ्री में अभी जो नया सिलेबस है इसमें भी जो नए सब्जेक्ट ऐड हुए हैं या फिर ऐसे टॉपिक हैं कि जो हम बुक से पढ़ेंगे तो बहुत टाइम लगेगा या समझने में जटिल है, तो उनके हम नोट्स बना के रखने चाहिए। मतलब पर्सनली मुझे लगता है कि मैम अगर हमको नोट्स बनाने हैं किसी सब्जेक्ट के तो पेपर फोर फाइव के बाद पेपर टू और थ्री पे फोकस करना चाहिए, क्योंकि मैम हम पेपर वन तो पढ़ लेंगे पहले से, लेकिन टू और थ्री के लिए बहुत काम करना पड़ता है।
बहुत बढ़िया।
तो और उसके साथ साथ मैम एक चीज़ और है कि जब हमारी एग्ज़ाम होती है तो उस एग्ज़ाम के टाइम को रिवीजन का टाइम मिल नहीं पाता, हम एक दिन में पेपर टू या पेपर थ्री पूरा रिवाइज़ नहीं कर पाते हैं।
हम्म।
तो उसका हमको अभी से तैयारी करनी होती है कि हम उस दिन क्या पढ़ेंगे। मतलब जैसे हम भी हमारा पेपर थ्री है उसमें दस यूनिट है, हम एक दिन में दस यूनिट को रिवीजन नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
लेकिन अब जब हम तैयारी कर रहे हैं, तीन महीने बाद हमारी एग्ज़ाम है, तो हमको आज से ही ये फिक्स करना होगा कि हम एग्ज़ाम के एक दिन पहले क्या पढ़ के जाएंगे या फिर क्या रिवाइज़ करके जाएंगे। आ, जैसे मैम मेरा था कि मैम पेपर थ्री में जो एनर्जी है, इन्वायरमेंट है या फिर साइंस है, वो जितना आता है उतना बन जाएगा, लेकिन मैथ्स के फॉर्मूले हैं या फिर अपना जो अपना एनर्जी और एनवायरनमेंट का डाटा है, इनको हम एक दिन पहले रिवाइज़ कर सकते हैं।
बहुत बड़ी बात बोली है।
तो उससे दो फ़ायदे मिलते हैं, एक तो जो हमारा जो क्वालिटी वो इंप्रूव हो जाती है आंसर की, और जो एक एग्ज़ाम का फियर होता है कि एग्ज़ाम के एक दिन पहले हम उसको कैसे कंट्रोल करें, तो मैम वो भी हमारा कम होता है इससे, क्योंकि हमारे पास लिमिटेड सोर्स है, सिर्फ उसी को पढ़ना है और उसी को दे के आना है। तो मैम ये चीज़ हमको करनी चाहिए पहले से।
बिल्कुल, मतलब अल्टीमेटली अगर मैं एक कंक्लूजन निकालूं तो मनीष ने ज़्यादातर जो है वो अपने नोट्स और अपने टीचर के नोट्स को ही प्रेफर करा है। तो एक भ्रम रहता है कि मैंने ये पढ़ा सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की एनसीईआरटी पढ़ा, ऐसा आपने क्यों किया? आपको नोट्स पे इतना बिलीव?
मैम जब मैंने कोचिंग स्टार्ट की थी उस समय मेरा इतना फोकस नहीं था कि मुझे क्या पढ़ना चाहिए, तो मैंने आ, मेरा बस ये था कि मैं कोचिंग कर लूँ अच्छे से, और जो कोचिंग के नोट्स थे मेरे को टीचर ने पढ़ाया, समझ में आया, और जो कोचिंग के नोट्स थे वो सेम थे, तो मेरे को लगा कि ये सब पूरा ही सफिशिएंट है। उसके बाद जब मैंने मैम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखे मेंस के भी और प्रीलिम्स के भी, तो मुझे लगा कि ये सब की जो डिमांड है वो हमारे नोट्स से पूरी होती है।
फुलफिल हो रही, राइट।
तो हम जब हमारे पास, क्योंकि मैम जो टीचर्स हैं वो मेहनत करने के बाद ही नोट्स बनाते हैं, तो हम उनके ही हेल्प क्यों ना लें।
हम्म। बिल्कुल।
मतलब अगर हमको किसी सब्जेक्ट को पढ़ना है और चार सौ पेज की बुक है और सौ पेज के नोट्स हैं, तो ज़्यादा बेहतर है कि हम सौ पेज के नोट्स पढ़ लें। मैम हो सकता है कि बुक्स आपकी क्वालिटी इंप्रूव करे, लेकिन वो MPPSC के लिए मुझे नहीं लगता है कि ज़्यादा हेल्पफुल है। यूपीएससी के लिए या फिर अदर एग्जाम्स में हम बुक्स का सहारा ले सकते हैं, लेकिन जो पूरी तरह से MPPSC के लिए डेडिकेटेड है या MPPSC ही हमको निकालना है, तो आप बिल्कुल हमारे नोट्स सफिशिएंट हैं उसके। और मैंने तो नोट्स से ही पढ़ा था मैम, तो पर्सनली मुझे लगता है कि हम नोट्स से भी प्रिपेयर करते हैं, और अगर जो नोट्स में लिखा है उस पर हमारे अच्छे से कमांड है, और जो नोट्स में लिखा है उसी को हमने उसी वे में या अच्छे से रिप्रेजेंट किया कॉपी में, तो अच्छे नंबर मिलते हैं।
बिल्कुल, क्योंकि एक बात अगर आपने देखी होगी, मनीष ने ये बोला कि जो टीचर होते हैं वो नोट्स को निचोड़ देते हैं। जी हाँ, हर बुक में जो जो इम्पोर्टेंट डेटा है हम आपको नोट्स बनाने की प्रक्रिया बताते हैं। जो भी टीचर के पास, अगर आपने देखा होगा, आप उनसे कभी मिलिए, उसके पास उस सब्जेक्ट की बहुत ऑथेंटिक बुक होती है। वो पाँच पाँच छः छः नहीं, अप्रोक्सीमेटली दस दस बुक से पूरा हर बुक का कंटेंट डेटा लेकर उस नोट्स को प्रिसाइज करता है और उसके बाद आपको परोसता है। तो मेरे को ये लगता है कि उसने आपका पूरा समय बचा लिया, क्योंकि अगर सेल्फ स्टडी आप करते हैं तो वो बच्चा क्या करता है, फिर खुद वो चीजें बनाता है, है ना। तो यहाँ पर अगर आपको ऐसा ट्रस्ट लग रहा है कि ये टीचर, ये नोट्स आपके एग्जाम के पैटर्न को फुलफिल करते हैं, तो वो भी सफिशिएंट होते हैं सिलेक्शन में, ना केवल सिलेक्शन में बल्कि topper बनाने में भी सफिशिएंट होते हैं।
मैम एक्चुअल में हमारा अल्टीमेट गोल है कि हम सिलेक्शन लें, तो जो हमारे एग्ज़ाम में पूछा जाता है, जो हमारे एग्ज़ाम की डिमांड है, हमको उस पर फोकस करना चाहिए। मतलब बुक्स नो डाउट अच्छी हैं, पढ़ना हमको पढ़ना ही चाहिए अगर हमारे पास टाइम हो तो, लेकिन एक M P P S C aspirants के लिए जब एग्ज़ाम तीन चार महीने पास होती है तो उतना टाइम नहीं होता कि हम बुक से रिवीजन करें या बुक से पढ़ पाएँ।
हम्म।
तो आ, हमारे पास अगर नोट्स हैं प्रिसाइजली बने हुए हैं और उनकी लैंग्वेज हमको हमारे लिए अच्छी है, आपको समझ में आती है, तो आप नोट्स से बिल्कुल सिलेबस भी तैयार कर सकते हैं, रिवीजन भी कर सकते हैं और अच्छा करके आ सकते हैं। मैम
बिल्कुल कर सकते हैं। अब ये तो चीज़ें हुई मेंस की, इंटरव्यू के लिए क्या कैसा रहा आपका?
मैम मेरा इंटरव्यू ठीक रहा था और अ, मुझे लगता है कि मैम इंटरव्यू की जो तैयारी होती है आपकी जर्नी के साथ ही चलती है, जो आप डेवलप करते हैं।
बिल्कुल।
एक्चुअल में वहाँ पे जो पूछा जाता है आपके बारे में पूछा जाता है कि आपने अभी तक क्या किया है या आपकी लाइफ अभी तक कैसी रही है, और उसी के आसपास क्वेश्चन चलते हैं।
हम्म।
तो आप जब प्री की प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे होते हैं या मेंस की तैयारी कर रहे होते हैं तो उस समय आपकी इंटरव्यू की तैयारी अपने आप चल रही होती है। अ, लेकिन जब हमारा इंटरव्यू होता है तो उसके पंद्रह बीस दिन पहले से आप डेडिकेटेड करंट अफेयर्स या फिर आपकी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है उनको तैयार कर सकते हैं। हमने भी वही किया था और मॉक इंटरव्यू दे सकते हैं। बाकी इसके बाद भी हम बहुत कुछ वहाँ पे उस दिन पे डिपेंड करता है कि आपका वो दिन कैसा रहा है। तो इंटरव्यू के लिए बस अ, जो हमारी अब इंटरव्यू की डेट आ जाए तब हम तैयारी अच्छे से कर सकते हैं कुछ दिन में, और वो सफिशिएंट है मैम।
बिल्कुल सही। अब मनीष के इतने सारे क्वेश्चन और इतनी सारी चीज़ें पूछने से पूछने के बाद में कुछ बच्चों ने बहुत सारे क्वेश्चन करे थे कि मैम ये चीज़ें क्या करनी है, कैसे प्रिपेयर करनी है। तो बच्चों के उन क्वेश्चन को नो डाउट मैं वीडियो बनाऊंगी, क्योंकि ये क्वेश्चन आपने मुझसे करे हैं या बहुत सारे बच्चों के डाउट रहते हैं, लेकिन पहले हम यही क्वेश्चन मनीष से पूछेंगे। पहला क्वेश्चन जैसे कि मनीष, आप मतलब एक topper की दिनचर्या कैसी रहती है, क्योंकि हम लोग क्लास में बताते तो हैं, तो हम एक topper से जानते हैं कि ये दिन भर करते क्या थे, सुबह से लेकर शाम तक करते क्या थे, कैसे पढ़ते थे, आपकी दिनचर्या क्या थी?
मैम एक्चुअली मेरी जो दिनचर्या थी बहुत फ्लेक्सिबल थी, मतलब मैंने कभी उसको बहुत हार्ड बनाया नहीं। मतलब एक दो बार मैंने कोशिश की थी कि मैं आ, बहुत एकदम घंटे टू घंटे पढ़ाई करनी है, लेकिन वो मैम बहुत, चूँकि मैम तैयारी हमको करनी है और इसकी जर्नी बहुत लंबी है, तो आपको बिल्कुल, आप बिल्कुल फ्लेक्सिबल जर्नी को, मतलब फ्लेक्सिबल आपकी दिनचर्या होनी चाहिए। मैं भी मैम मेरा यही था कि जब मेरा मन होता था पढ़ने का, मेरे को सुबह से मॉर्निंग मेरा कभी पढ़ने में मन लगा नहीं मेरा, तो मैं आराम से आठ नौ बजे उठ के तैयारी करता था। और दिन में भी मैम आराम, जब भी मेरे को लगता था कि अब बस हो रहा है, अब इससे ज़्यादा पढ़ें, इससे ज़्यादा पढ़ूँगा तो आ, कुछ भी अंदर दिमाग में नहीं जाएगा, तो फिर उस टाइम आराम करके फिर हम पढ़ाई स्टार्ट कर सकते हैं। और मैम ये एग्ज़ाम टू एग्ज़ाम में डिपेंड करता है कि जब आपकी एग्ज़ाम पास में नहीं है तो आप उस समय नॉर्मली पढ़ाई कर सकते हैं छः सात घंटे, और जिस टाइम आपको अच्छा लगे उस टाइम पढ़ सकते हैं। और स्पेशली जब आपकी एग्ज़ाम हो उस टाइम आप आराम से खींच सकते हैं, तो वो फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, क्योंकि फ्लेक्सिबिलिटी के साथ हम जो हमारी जर्नी है ये तैयारी करने की, उसको ईजिली कवर कर सकते हैं मैम। क्योंकि होता क्या है कि इसको सस्टेन करना मुश्किल है। आप हार्ड जो आपकी दिनचर्या होती है, एक दिन दो दिन आप कर सकते हैं उसको, लेकिन जब आपके गोल्स छूटने लगते हैं तो आप फिर डिमोटिवेट होने लगते हैं।
बिल्कुल।
उससे अच्छा है कि मतलब जो मुझे पर्सनली जो मेरी दिनचर्या थी कि फ्लेक्सिबल थी और मैंने उसी पे काम किया, उसी के साथ मैंने तैयारी की और उसी में अगर मुझे परिणाम मिला है तो अच्छा है मैम कि आप फ्लेक्सिबल ही रखें ज़्यादा।
बिल्कुल, मतलब मनीष का आपका संदेश है कि अपनी दिनचर्या को बहुत रिजिड ना बनाएं, फ्लेक्सिबल बनाएं, अपने कंफर्टेबल के हिसाब से आप काम करें। और ये मनीष ने बिल्कुल सही बोला। बच्चों पता है होता क्या है कि हम क्या करते हैं, जैसे अगर मनीष अगर ये चीज़ बोल देते अभी कि मैं ऐसे पढ़ता था, आधे से ज़्यादा बच्चे यही काम करते। आप देखिए ना कि आप कब सोते हैं, कब उठते हैं, आपके घर के सरकमटेंसेस क्या हैं, आपका एनवायरनमेंट कैसा है, आपको कब पढ़ना पसंद है, आप बचपन से कैसे पढ़ते आ रहे हैं, और उसके अकॉर्डिंगली आप अपनी दिनचर्या बनाइए, है ना। अपने सोने उठने का टाइम आपका खुद का रहता है, आप अपने अकॉर्डिंगली अपनी दिनचर्या बनाइए। पढ़ने का पैटर्न जरूर आप ऐसा रख सकते हैं, लेकिन पढ़ने का बोलना चाहिए सुटेबल कि कब पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, वो आप अपने हिसाब से फिक्स करें। दूसरा प्रश्न है कि आप पढ़ाई कैसे करते थे, पढ़ने का पैटर्न क्या होता था, लिख लिख के पढ़ते थे या कैसे चीजों को याद करते थे, क्या पढ़ने का तरीका रखते थे?
मैम मेरी पढ़ने की आदत रही शुरू से, मैं लिख के ही पढ़ता हूँ। और मतलब जब भी मैं पढ़ता हूँ तो मेरे पास एक जो पेज होते हैं हमारे रफ, रफ पेपर, उन पे लगातार मेरी पेन चलती रहती है। और इसके अलावा मैम एक दो काम और मैं करता था पढ़ने के साथ साथ कि जहाँ भी मैं बैठता था पढ़ के, लाइब्रेरी में या, या फिर रूम पे, वहाँ पे मैंने सामने एक वाइट शीट लगा रखी थी, ड्राइंग शीट।
हम्म।
और मैम उस पर जैसे जब मैं तैयारी कर रहा हूँ या पढ़ रहा हूँ, कुछ न्यूज़पेपर पढ़ रहा हूँ या मोबाइल देख रहा हूँ, तो कुछ मिलता है डाटा या ऐसी चीज़ जो मुझे लगता है कि मैं मैं किसी आंसर में यूज़ कर सकता हूँ या किसी क्वेश्चन में काम आ सकती है, तो उसको मैं वहाँ पे नोट डाउन करता था पेंसिल से, वो लिखी रहती थी। या फिर ऐसा कोई डाउट, मतलब बहुत बार होता है मैम हम तैयारी करते हैं और हमको लगता है कि यार ये जो फैक्ट्स हैं कंफ्यूजिंग है, दो फैक्ट्स मिला रहे हैं, हम कंफ्यूज करते हैं हमेशा, तो उनको भी मैं उस शीट पे लिख लेता था। तो जब सामने लिखा रहेगा आपके पास आठ दस दिन आप देखेंगे उसको, तो आपको एग्जाम में वो काम आ जाता है। फिर आप तुरंत आपके माइंड में क्लिक होगा कि नहीं वो ऊपर वाला ये वाला था और नीचे वाला ये था।
हाँ।
तो ये तरह के हम कर सकते हैं हमारे पास, मतलब ये ऑप्शनल है वैसे, तो मैम मैं लिख ले लिख लिख के पढ़ना और जो भी ऐसे फैक्ट्स हों जो हमको याद नहीं होते हों, इंपॉर्टेंट हो, उनको हम नोट डाउन कर सकते हैं।
हम्म।
तो मैम इस ये अगर हम तैयारी करते हैं तो हमारी जो तथ्यात्मक जानकारी वो ज़्यादा अच्छे से बढ़ती है मैम।
बिल्कुल। चलो एक एक प्रश्न, तैयारी के दौरान मनीष का मोबाइल कहाँ रहता था? पूछे? चलो पूछते हैं, बताओ मनीष।
मैम मेरा मोबाइल मेरे पास ही रहता था, मैं तो मतलब ज़्यादा चलाता तो नहीं था, लेकिन मैं मोबाइल मेरे पास ही रहता था मोबाइल तो।
तो मोबाइल आपको डिस्ट्रैक्ट करता था कि मोबाइल को आपने अपना सहयोगी बनाया कि विरोधी बनाया सिलेक्शन के दौरान?
मैम मैंने ज़्यादातर जो मेरी पढ़ाई की है मैंने बुक से ही की है मैम, मैंने बहुत कम ऑनलाइन पढ़ा है। हालांकि जब सिलेबस चेंज हुआ था तो जो नए टॉपिक्स आए थे उनके लिए मैंने मोबाइल की हेल्प ली थी। और कुछ यूनिट्स जैसे पेपर थ्री में यूनिट सेवन है, वो आपके बहुत कुछ इंटरनेट से कवर करती है, तो वो चीज़ें कभी कभी काम आती है।
इंटरनेट से।
डिस्ट्रैक्शन भी होता है मैम मोबाइल से, और वो मेरे साथ भी हुआ है, सभी के साथ होता है, लेकिन वो हम मैनेज कर सकते हैं। हमारे जो भी हमारा नेचर है, अगर हमको लगता है कि मोबाइल बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर रहा है तो आप उसको दूर भी रख सकते हैं, लेकिन वो मेरे लिए मैनेजेबल था तो मेरे पास ही था मैम मोबाइल।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन मनीष से लेते हैं कि आप बुक्स का चयन कैसे करते थे, ये एक प्रश्न लिखा हुआ है। तो मनीष ने जैसा कि बताया, आप उनसे ही पूछ लीजिए बुक्स का चयन या नोट्स का चयन कैसे। बच्चे का प्रश्न था बुक्स का सेलेक्ट, मतलब बुक्स को सेलेक्ट कैसे करें, कैसे हम कोई भी नोट्स को देखें कि ये हमारे पीएससी के अकॉर्डिंगली सूटेबल है कि नहीं, उनमें किन किन चीजों का हम ध्यान रखें।
मैम सबसे पहले तो हमने जिन भी टीचर से पढ़ा है हम उन्हीं नोट्स को प्रेफर करते हैं और उनको ही हम तैयारी के दौरान पढ़ते रहते हैं। लेकिन कभी कभी अगर होता है कि यार आ, कोई नोट्स है और वो हमारे एग्ज़ाम के जो सिलेबस है उसको डिमांड को पूरी नहीं करता है, तो हमको नए नोट्स देखने पड़ते हैं या फिर नई बुक्स देखनी पड़ती है। तो जब भी आ, मैं अगर किसी बुक्स को देखता था या किसी नोट्स को देखता था तो सबसे पहले मैं उसकी लैंग्वेज को देखता था कि इसकी लैंग्वेज कैसी है, और उसके बाद जो उसमें इंफॉर्मेशन दी है सिलेबस के अकॉर्डिंग, अगर वो मेरी जो सिलेबस में टॉपिक दिए हैं उनको नाइन्टी परसेंट भी कवर करता है तो मैं उस बुक को अच्छा मानता था कि हाँ ये मेरे काम के लिए हो।
हम्म।
इसके अलावा मैम कभी कभी होता है कि अ, किसी पर्टिकुलर टॉपिक के लिए हमको दो सोर्स लेने पड़ते हैं क्योंकि वो एक सोर्स में सफिशिएंट नहीं होता है।
हाँ।
लेकिन अ, हमको मैम ये होता है कि अगर दो सोर्सेज हैं तो पढ़ना हमारे लिए कभी भटका हो सकता है। तो आप जब आपके पास समय हो तो दोनों नोट्स को आप प्रिपेयर कर सकते हैं, लेकिन आगे की पढ़ाई के लिए उन दोनों को मर्ज करना चाहिए।
हम्म।
या तो आप उन दोनों में से एक को सिलेक्ट कर लें या फिर दोनों को पढ़ के कंसाइज करके अपने खुद के नोट्स बना लें। तो मैम पहली चीज़ की उसकी लैंग्वेज और वो हमारी जो सिलेबस के डिमांड को पूरी करता हो, बस ये दो क्राइटेरिया किसी भी नोट्स को जज करने के लिए बिल्कुल ठीक है मैम।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आ, क्या तैयारी के लिए कोचिंग ही जरूरी है? बिना कोचिंग के MPPSC की तैयारी नहीं की जा सकती?
मैम ऐसा नहीं है कि हम बिना कोचिंग से तैयारी नहीं कर सकते हैं, और बहुत लोगों ने बिना कोचिंग के भी प्रिपेयर किया है। लेकिन अभी जो वर्तमान में कंडीशन है, आज हम देखते हैं कि ऑनलाइन कोर्सेज इजीली अवेलेबल हैं और बहुत अफोर्डेबल प्राइस पे अवेलेबल हैं। तो जो भी स्टूडेंट अगर तैयारी करना चाहता है तो अगर वो उसके लिए अगर फेवरेबल है और अफोर्डेबल है तो उसको ऑफलाइन कोचिंग कर लेनी चाहिए, या फिर अगर लगता है कि इतना अफोर्डेबल नहीं है तो उसको ऑनलाइन कोचिंग कर सकता है। बहुत ही मिनिमम प्राइस में भी ऑनलाइन कोचिंग मिल जाती है। कोचिंग का मैम फ़ायदा ये होता है कि जो हमारा MPPSC का सिलेबस है, वो जर्नी है बहुत लंबी होती है और सिलेबस बहुत वास्ट है। तो जब हम किसी कोचिंग से या किसी टीचर के थ्रू पढ़ते हैं तो बहुत कंसाइज वे में पूरा सिलेबस कवर हो जाता है, पूरे सिलेबस पे हमारी एक समझ बन जाती है और जो तैयारी के दौरान जो घबराहट होती है कि मेरा ये भी छूट गया, ये भी छूट गया, वो चीज़ें बच जाती है।
बस।
इसके लिए हमको अगर आपके पास उतने संसाधन हैं कि आप कोचिंग कर सकते हैं तो बिल्कुल कोचिंग करनी चाहिए मैम।
अब कोचिंग का चयन कैसे करें?
मैम वैसे तो मैम सभी कोचिंग ठीक होती है और सभी कोचिंग में कुछ ना कुछ कमियां भी होती है, लेकिन कोचिंग में सबसे बड़ी चीज़ उसकी फैकल्टीज़ हैं कि पहली चीज़ तो ये कि हम जब भी किसी कोचिंग में हमको जाने का मन है कि मैं इसको इसी कोचिंग से तैयारी करनी है, तो पहले वहाँ का डेमो लें हम कि जो वहाँ पे टीचर पढ़ा रहे हैं वो हम उनकी लैंग्वेज, उनका पढ़ाने का तरीका हमारे अनुकूल है या नहीं है। दूसरा फिर ये कि जो फैकल्टीज़ हैं वो परमानेंट है या ऐसा तो नहीं कि हमको कुछ दिन पढ़ाने के बाद मूव कर जाएगी। तो ये दोनों दो तीन चीज़ें हैं। इसके अलावा मैम एक सिलेबस को पूरा करने का क्राइटेरिया, मैम बहुत सारी कोचिंग्स में होता है कि सिलेबस कवर नहीं हो पाता है, तो जो बच्चा जिस उद्देश्य के लिए आया था कि मेरे को पूरा सिलेबस कंसाइज वे में पढ़ने को मिलेगा, तो तीन चीज़ें हैं मैम कि पहले फैकल्टी, उनको पढ़ाने का तरीका और उसका जो सिलेबस पूरा करने की जो भी अगर वो पूरा करते हैं सिलेबस को, तो इन तीनों चीज़ों पर हम किसी कोचिंग को जज करना चाहिए।
बिल्कुल। बिल्कुल, मतलब ये आपके राइट्स हैं बच्चों। बहुत बहुत बड़ी बात बोली है मनीष ने, आप इन चीज़ों को ध्यान रखें। फैकल्टी, वहाँ के पढ़ाने का तरीका, नोट्स, आपको ये सारी चीज़ों को देखना है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आपके जो माता-पिता हैं वो जो पैसा कमा रहे हैं या जो पैसा आप उसमें लगा रहे हो वो बड़ी मेहनत का है, क्योंकि हम सब मध्यम वर्गीय परिवार से आते हैं।
मैम एक बात मैं बोलना चाहता हूँ कि जो भी मैम नए एस्पिरेंट्स हैं जिनको तैयारी करनी है, कोचिंग करनी है, तो किसी भी topper को देख के इसलिए ना जाए कि इस topper ने यहाँ से कोचिंग की थी, क्योंकि मैम होता क्या है कि जो भी टॉपर्स ने जब कोचिंग की थी तो हमने तीन साल पहले, चार साल पहले वहाँ से कोचिंग की थी।
बिल्कुल, बहुत बढ़िया बात,
अब होता क्या है कि इसमें बीच बीच में कभी कभी फैकल्टीज चेंज हो जाती है, तो आप देखिए कि वहाँ पे जो फैकल्टी जो पहले थी वो है या नहीं है, तो उन सब बातों को देखकर हमको कोचिंग को देखना चाहिए, बजाय किसी topper के कि ये topper यहाँ से पढ़ा था तो हम भी यहाँ से पढ़ेंगे।
बहुत मतलब आपके पास विवेक है, विवेक यूज करने के लिए बोल रहे हैं मनीष, बहुत बड़ी बात है। देखिए हम बोल तो नहीं सकते, लेकिन सीरियसली आजकल शिक्षा का बाजारीकरण हो रहा है। हाँ मानती हूँ मैं, मैं बिल्कुल ये चीज़ बोल रही हूँ, क्योंकि आप जब कोचिंग या इंस्टीट्यूट चलाते हैं तो आप पे डिपेंडेंट बहुत सारी चीज़ें होती हैं। ऐसा नहीं है कि मैं फ्री में पढ़ाने की बात कर रही हूँ, क्योंकि मैं खुद एक टीचर हूँ, मैं जानती हूँ आपके अंडर में लगभग 100-200 लोग काम करते हैं। आपको एसी, बिजली, पंखा, पानी सब देखना पड़ता है, और कोचिंग का रेंट आजकल जो है जहाँ पर इंस्टीट्यूट चल रहे हैं इतना ज़्यादा है, तो उन सबको मिलाकर एक मार्जिन होता है, वो सब चीज़ें होती हैं, उसके अकॉर्डिंगली आप ऐसी फीस स्ट्रक्चर मेरे को लगता है सेट करना चाहिए जो बच्चों के लिए सुटेबल हो, फेवरेबल हो।
प्लस ये तो हुई पैसों की बात, लेकिन इससे भी ज्यादा जरूरी जो बात मनीष ने बोली वो बोली आपके टीचर, आपके नोट्स और सिलेबस कंप्लीट कराने का तरीका, है ना। बहुत बड़ी बात बोली, तो आप इस बात को बहुत ध्यान से समझिए बच्चों। और आपके राइट्स हैं, आप जब भी अपनी कोचिंग का चयन करें पहले डेमो लें, डेमो लेने के बाद आप क्या करें, वहां पर जाएं, है ना, और पूरी बात क्लियर रखें कि कब सिलेबस होगा, कौन सा टीचर पढ़ाएगा। ऐसा तो नहीं कि डेमो में, क्योंकि मतलब बहुत बड़ी बात बोल दी है मनीष ने, ठीक है, तो आप इन बातों पर थोड़ा सा गौर करें। अगले प्रश्न पे लाते हैं कि ऑनलाइन और ऑफलाइन में क्या सही है। तो इस प्रश्न का उत्तर तो शायद मुझे लगता है उसी में मिल गया, लेकिन एक बार और देख लेते हैं कि ऑनलाइन और ऑफलाइन, क्योंकि कुछ बच्चे होते हैं जो गांव से, और खासकर लड़कियां, मेरे पास बहुत सारे मैसेजेस हैं मनीष लड़कियों के जो शादी हो गई है, मतलब बेबी हो गए हैं उनके, और उनके बाद, और शायद इसीलिए Ruchi Dharman Pathshala ऑनलाइन आया है, मैं ऑफलाइन ही टीचर रही हूँ, मैं अभी अभी ऑनलाइन आई हूँ। तो उन बच्चों के मैसेज आते हैं कि मैम शादी हो गई है, बेबी हो गई है, खासकर लड़कियों के, अब कैसे मैनेज करें, क्या मैं तैयारी कर सकती हूँ? आप बिल्कुल कर सकते हैं आप तैयारी, और उसके लिए ऑनलाइन आज के समय में ब्रह्मास्त्र है, आप घर बैठे तैयारी कर सकते हैं। हाँ, लेकिन एक चीज मैं बोलूंगी इसके आंसर में, फिर हम मनीष से ये चीज लेंगे आंसर के तौर पर, कि आप जब भी मेंस है आपका, प्रीलिम्स की तैयारी बिल्कुल घर बैठे हो सकती है, क्योंकि उसमें फैक्ट है, फैक्चुअल चीजें आपको याद करनी है, बस आप नंबर ऑफ क्वेश्चन की एमसीक्यूज लगाइए। सही बोल रही हूँ मनीष, है ना?
बिल्कुल मैम।
लेकिन मेंस के दौरान चूंकि ये ऑब्जेक्टिव फॉर्म में मेंस नहीं होता, आपका मेंस होता है रिटन, उस टाइम आप रिटन प्रैक्टिस अगर घर से नहीं कर पा रहे हैं तो फिर आप थोड़े दिन के लिए, एक डेढ़ महीने के लिए कंपटीशन जैसा माहौल क्रिएट करने के लिए बच्चों के बीच में आ सकते हैं, मतलब ऑफलाइन आ सकते हैं। अदरवाइज अगर आप घर पे ही ये माहौल क्रिएट कर लेते हैं कि आपने आंसर राइटिंग घर पर कर लिया, अपने आप को टाइम दिया, टास्क दिया, या ऑनलाइन में आपको लाइव सेशन मिल रहा है जो आपको ये काम करवा रहा है, तो ये काम घर पे भी हो सकता है। ठीक है, अब मनीष से जान लेते हैं कि ऑनलाइन या ऑफलाइन में क्या डिफरेंस है, कौन सा बेस्ट है, कैसा क्या तरीका होना चाहिए।
अ, मैम अ, मुझे लगता है कि इसमें अ, जो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही बेस्ट हैं। अपने अपने अगर हम देखें स्कोप को, दोनों दोनों अच्छा काम कर रहे हो, दोनों ही बेस्ट हैं। लेकिन अगर कोई अफो किसी के पास इतने संसाधन हैं और टाइम है, अफोर्डेबल उसके पास है, तो बिल्कुल उसको ऑफलाइन करनी चाहिए, क्योंकि ऑफलाइन में हमको कंपटीशन मिलता है और एक माहौल मिलता है तैयारी करने का उन बच्चों के साथ जिनके हम कंपटीशन करने वाले हैं। लेकिन अभी जब से हमारे पास कोविड के बाद से ख़ास तौर पे मैम ऑनलाइन क्लासेस की क्वालिटी बहुत अच्छी इंप्रूव हुई है।
बिल्कुल,
पूरी वीडियो क्वालिटी, ऑडियो क्वालिटी और कंटेंट खास करके क्वालिटी में बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं इस दिशा में, तो ऑनलाइन का कंटेंट भी बहुत अच्छा हुआ है। लेकिन मैम एक पॉइंट है इसमें कि जब भी हम किसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से तैयारी करें तो बहुत ज़्यादा भटकाव से हमको बचना चाहिए।
बहुत।
भटकाव से मतलब अ, मेरा ये है कि जब भी हम अ, किसी भी प्लेटफॉर्म से तैयारी कर रहे हैं तो हम देखें कि उसमें पूरा सिलेबस कवर होगा या नहीं होगा, या फिर एक सिलेबस के लिए हम बहुत मतलब एक नोट्स के लिए या फिर एक पर्टिकुलर टॉपिक के लिए दो या तीन सोर्सेज ना रखें ऑनलाइन भी, क्योंकि मैम उसमें क्या होता है कि टीचर्स के पढ़ाने का तरीका अलग अलग होता है।
और कुछ जानकारी में भिन्न भी होती है, कभी-कभी अलग-अलग होती है। तो इसको लेकर भी हमको एक पहले फिक्स करना चाहिए कि हाँ मुझे इसी प्लेटफॉर्म से पढ़ना है और फिर पूरी तैयारी हमको उसी प्लेटफॉर्म से करनी चाहिए। तो दोनों बेस्ट हैं, आपकी जो सुविधा हो, जो आपको कन्वीनियंट हो, अगर आप आ सकते हैं तो ऑफलाइन बेस्ट है।
बहुत
लेकिन अगर आपके पास ऐसी कंडीशंस हैं, संसाधनों का अभाव है, या फिर लगता है कि हम इंदौर जैसे शहर में आके नहीं पढ़ सकते, तो आज ऑनलाइन कंटिन्यू बहुत अच्छा हो चुका है मैम।
बहुत बड़ी बात बोली है मनीष ने। मतलब मुझे लगता है कि अब बच्चों के सारे प्रश्न जो हैं उनके जवाब मिल चुके होंगे। लास्ट प्रश्न बच्चे बोल रहे हैं कि मैम हम आ, कैसा कैसा क्या काम करें और किन गलतियों से बचें मेंस के दौरान, विशेषकर ये प्रश्न आया है और ये शायद इसलिए आया होगा क्योंकि अभी जुलाई में मेंस है मनीष, तो आप बताएं कि किन गलतियों से बच्चों को बचना चाहिए।
बिल्कुल मैम। मैम सबसे पहले तो जो अ, हम जब मेंस की तैयारी करते हैं तो हमको बहुत ज़्यादा भटकाव से बचना चाहिए। मतलब अ, मैंने देखा है और मैं भी उस चीज़ को मैंने फेस किया है कि हम अ, जब हम किसी टॉपिक को पढ़ते हैं और हमने हमारे पास नोट्स हमने कवर कर लिए, लेकिन जब हम बाज़ार में या फिर बाहर किसी दोस्त के पास दूसरी बुक्स देखते हैं या दूसरे नोट्स देखते हैं तो हमको लगता है कि नहीं वो बेस्ट है। तो वो भटकाव हमारी तैयारी को मतलब फैला देता है, जो हम कंसाइज वे में एक पैटर्न में तैयारी कर रहे हैं उसको बिगाड़ देता है। तो हम इस भटकाव से बचें। और दूसरा मैम यही कि बहुत सारे लोग पढ़ते हैं लेकिन फिर टेस्ट नहीं देते हैं या फिर राइटिंग प्रैक्टिस नहीं करते हैं। तो मेंस के लिए जब भी आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाए और आपको लगे कि हाँ मैं अब आंसर लिख सकती लिख सकता हूँ या लिख सकती हूँ, तो आप निरंतर जब तक आपका चयन नहीं हो जाए तब तक आपको निरंतर टेस्ट देना है। क्योंकि मैम टेस्ट ही आपके आंसर क्वालिटी, आपकी राइटिंग स्पीड, आपकी राइटिंग, इन सबको इम्प्रूव करती है। मतलब मुझे नहीं लगता है कि टेस्ट के अलावा ऐसी और कोई चीज़ है जो आपको मेंस में आपके नंबर को इम्प्रूव करेगी। तो जब भी आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाए, आपके पास कॉन्फिडेंस रहे कि मैं अब इन क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकती हूँ, चाहे वो शुरुआती तौर पे भले ही इतने अच्छे ना हों, लेकिन आपको लगता है कि हम इनको अटेम्प्ट कर पाऊँगी, तो आप उसके बाद निरंतर टेस्ट देते रहें। मतलब कभी-कभी होता है कि मैम टेस्ट के बीच में गैप बहुत कम होती है, तो हम पाँच में से तीन यूनिट पढ़ पाएँ या दो यूनिट पढ़ पाएँ, लेकिन हमको टेस्ट को छोड़ना नहीं चाहिए।
बिल्कुल।
क्योंकि मैम होता क्या है कि जब हम एग्ज़ाम देते हैं वहाँ पर भी बहुत सारे नए क्वेश्चंस होते हैं जिनकी हमारे पास पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं होती है, लेकिन हमको उनको भी डील करना होता है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो आप आपके पास जब भी टेस्ट हो, आपकी चाहे पढ़ा हुआ हो चाहे ना पढ़ा हुआ हो, आपको आपको टेस्ट तो देना ही चाहिए। क्योंकि आप टेस्ट में आपको मैनेज भी करना आना चाहिए कि आप आ, आपको कुछ क्वेश्चंस आपको अच्छे से पता है, कुछ पता ही नहीं है और कुछ के बारे में हल्की सी इन्फॉर्मेशन है, तो आप फिर वो टाइम को कैसे यूज़ करेंगे, अच्छे वाले क्वेश्चन को ज़्यादा टाइम देंगे और जो छोड़ना है उनको डिसाइड करना है कि हाँ इनको छोड़ना है, लेकिन जो हमने छोड़ा है और जो टाइम बचा है उसका हाँ उस टाइम का हम यूटिलाइज़ कैसे करेंगे।
बिल्कुल। बिना पढ़े क्वेश्चन। हम्म।
तो ये सब चीज़ें हमको टेस्ट में सीखने को मिलती है। इसके अलावा मैम जो फ्रेम होता है, आंसर का फ्रेम, क्योंकि मैम हमारे जो मार्क्स मिलते हैं वो हमारी राइटिंग स्किल्स में मिलते हैं, और जब हम लगातार टेस्ट लिखते हैं तो हमारे आंसर की फ्रेमिंग बनती जाती है।
बिल्कुल।
तो
आ, जैसे आपने बोला फ्रेमिंग, क्या आप बता पाओगे फ्रेमिंग थ्री, फाइव और इलेवन की अभी कोई?
बिल्कुल बिल्कुल
बिल्कुल, हमारे पास डिजिटल बोर्ड है इसलिए हम यहाँ पर लेते हैं। मेंस वाले बच्चे ध्यान से देखें, थ्री, फाइव, इलेवन की फ्रेमिंग। पहले थ्री मार्कर की बताइए।
मैम थ्री मार्कर में खासतौर पर जो फ्रेम होती है वो हमारे पास तीन लाइन होती है। तो मैम इस तरह की हमारे पास तीन लाइन होती है। और सबसे पहले मैम जैसे कि हम जब तैयारी करते हैं तो उसमें हमको डिवाइड करना चाहिए कि हम इस तरह, इस टाइप के क्वेश्चन है इनको इस फ्रेम में लिखेंगे, इस टाइप के क्वेश्चन इनको इन फ्रेम में लिखेंगे।
हम्म। जैसे कि?
जैसे कि मैम हम ज्योग्राफी में देखते हैं कि मान लो किसी नदी का नाम आया कि उन्होंने एक नदी का नाम दिया है, तो हमको पहले लिखना है कि वो नदी कहाँ पे है।
हम्म। हम्म। उद्गम या कहाँ पर है, अवस्थिति।
हाँ मैम, हमने लिखा कि उसका वो नदी कहाँ पे है, उसके बाद हमने लिखा उसका उद्गम,
हाँ। ठीक है।
उसका हमने उद्गम लिख दिया और हमको सिर्फ यहाँ पे उसका उद्गम लिखना है।
ठीक है।
इसके बाद हमने लिखा उसकी लंबाई,
हम्म।
और हमको सिर्फ लंबाई लिखनी है यहाँ पर।
हम्म।
इसके बाद हम इसका मुहाना लिखेंगे। मैम अब हमारे यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन कंप्लीट हो जाती है, लेकिन हमारे पास स्पेस इधर बचती है, तो इस स्पेस को छोड़ने के बजाय थ्री मार्कर में मुझे लगता है कि आप जितनी भी इन्फॉर्मेशन आपके पास है उनको दे सकते हैं, क्योंकि उसका फ़ायदा मिलता है।
कंप्लीट। हाँ।
और तो मैम जैसे मान लो कोई नदी है तो उसकी प्रकृति, कि वो नदी किस टाइप की, सदा नीरा है या फिर आ, मौसमी नदी है, तो हम ये लिख सकते हैं।
हाँ।
इसके उसके अलावा उसकी सहायक नदियाँ और नगर। तो मैम इसमें क्या होता है, जो फ्रेम है हमारी, इस फ्रेम में हम सारी नदियों को लिख सकते हैं।
हम्म।
और जब हमारे पास ये फ्रेम होती है तो लिखने में बहुत कम टाइम लगता है। आपने, आपके पास फ्रेम है, आपको इस फ्रेम में सिर्फ आपको फैक्ट इनपुट करना है। आपने यहाँ पे फैक्ट पुट कर दिए और आपको जो चेक करने वाला है उसके लिए भी ईजी होता है कि उसने लंबाई मिल गई, उसको उसका उद्गम मिल गया, मुहाना मिल गया, प्रकृति मिल गई, सहायक नदियाँ मिल गई, नगर मिल गए। तो मैम उसको बहुत कम में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और हम एक्चुअल में नहीं जानते कि थ्री मार्कर में हमसे पूछना क्या चाहता हो, तो हम सारे फैक्ट्स देंगे उसको तो हमको अच्छे नंबर मिलेंगे।
बिल्कुल। ठीक है।
मैम थ्री मार्कर में जैसे हमने ये ज्योग्राफी में देखा, तो ऐसे हम हिस्ट्री में कि कोई बुक है तो उसकी फ्रेमिंग होती है, कोई आंदोलन हुआ तो उसकी फ्रेमिंग होती है, या फिर कोई किसी शासक का नाम आया तो उसकी एक फ्रेमिंग हो सकती है।
हाँ।
तो हमको इस तरह से पहले से फ्रेम तैयार करना चाहिए।
सबको फ्रेम तैयार कर लेना चाहिए और उस फ्रेम में सिर्फ आप फैक्ट पुट डाउन कर दीजिए।
फ्रेम फ्रेम मतलब बिल्कुल मैम इसमें दो फायदे मिलते हैं हमको, एक तो हमारा टाइम कम लगता है और याद करने में आसानी होती है, क्योंकि हमारे पास फ्रेम है, हमको तुरंत ही चीज़ें याद, याद आती जाएंगी, तो इससे हमारी जो स्पीड है वो भी इम्प्रूव होती है।
हम्म।
तो मैम थ्री मार्कर में हम, क्योंकि जो हमारा वन टू थ्री है इनमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है थ्री मार्कर का, क्योंकि बहुत अलग अलग टाइप से क्वेश्चन पूछते हैं वो।
बिल्कुल।
तो हम ग्रुप कर ले कि हाँ इस टाइप के जो क्वेश्चन आएंगे हम उनको इस फ्रेम में लिखेंगे, या दूसरे टाइप के क्वेश्चन आएंगे उनकी फ्रेम हम अलग तरीके से लिखेंगे।
ठीक है।
तो हम ये थ्री मार्कर का हो जाता है।
हम्म।
इसके बाद जो पाँच नंबर वाले क्वेश्चन है मैम, फाइव नंबर वाले
हाँ। रुकिए, मैं एक स्लाइड ऐड कर देती हूँ। ठीक है, आ जाओ।
मैम जो फाइव मार्कर वाले क्वेश्चन हैं उसमें मैम हमारे पास पाँच छः लाइन होती है, लेकिन टाइम उस टाइम तक बहुत कम बचता है हमारे पास, हमको ग्यारह नंबर ही मैनेज करने हैं।
हम्म।
तो पाँच नंबर में हमको क्वेश्चन को डिवाइड करना चाहिए तीन टाइप से, कि कुछ क्वेश्चन उनकी इन्फॉर्मेशन हमारे पास बहुत अच्छे तरीके से है कि हम इनको तो बहुत अच्छे से लिखेंगे, तो उसमें हमको एक इंट्रोडक्शन देना है, आ, मतलब उसका प्रस्तावना हम लिखेंगे, लेकिन वो भी तथ्यात्मक।
ठीक।
कि जैसे मान लो कि पॉलिटी का है कोई क्वेश्चन, तो हम उसको एक आर्टिकल के साथ या किसी पॉलिटिकल कॉन्सेप्ट के साथ हम उसको इंट्रोड्यूस करेंगे, क्योंकि हमारे पास उसका डाटा हमारे पास उसका है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद जो मेन बॉडी है फाइव मार्कर में, अभी जो हमारा नया सिलेबस है इसमें आप नो डाउट पॉइंट्स के साथ सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं। और लगभग क्योंकि इसमें हमारे पास पाँच छः लाइन ही है तो हम पॉइंट्स में ज़्यादा चीज़ें कवर करेंगे, तो पाँच या छः पॉइंट सफिशिएंट है। उसके बाद एक कंक्लूजन जो इन सबको कवर करता है। लेकिन मैम इसमें होता क्या है कि पाँच नंबर वाले क्वेश्चन है, दस क्वेश्चन होते हैं, लेकिन सभी में हमारे पास कमांड उतनी नहीं होती है।
बिल्कुल।
तो जो प्रस्तावना वाला और कंक्लूजन वाला है हम चार पाँच क्वेश्चंस में इस फ्रेम में लिखेंगे।
हम्म।
और जो क्वेश्चन ऐसे हैं कि हमको मॉडरेट लेवल पे पता है कि बस हमको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन है उनके बारे में, बस उनको हम चाहे तो जो हमारे पास लाइन लिखी है पॉइंट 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 में ख़त्म कर सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो इस तरह से मैम मुझे लगता है कि जो थ्री मार्कर है और ग्यारह नंबर है, हमारे नंबर ज़्यादातर इनमें ही इंप्रूव होते हैं। पाँच नंबर में बहुत ज़्यादा अच्छा लिखा हुआ आंसर भी तीन साढ़े तीन मिलता है मैक्सिमम, और एक एवरेज भी लिखा हुआ है तो वो ढाई तीन तक मिल जाते हैं।
बिल्कुल एवरेज मार्क।
तो फाइव मार्कर को हमको सिर्फ फोकस होना चाहिए कि हम उसको कंप्लीट कर दें, कुछ छूटे ना हमारा।
ठीक। बिल्कुल।
और मैम खास तौर पे जो ग्यारह नंबर वाले क्वेश्चन है,
हाँ।
ग्यारह नंबर वाले क्वेश्चन है मैम, इसमें हमको ज़्यादा काम करना चाहिए। ग्यारह नंबर में थ्री मार्कर सबसे पहले, उसके बाद ग्यारह नंबर क्वेश्चन, क्योंकि इसमें अगर हमने जो डेंसिटी दी है आंसर में, तथ्यात्मक जानकारी अच्छे से दी है, हमारा प्रेजेंटेशन अच्छा है, तो इसमें नंबर बढ़ते हैं। मैंने जब मैंने टेस्ट लिखता था तो मेरा पूरा फोकस ग्यारह नंबर पर था कि अब मैं ग्यारह नंबर को बहुत अच्छे से लिख पाऊँ। और मैम उसमें क्या है कि ग्यारह नंबर में हमारा जो क्वेश्चन होता है उसमें दो दो या तीन पार्ट होते हैं।
हम्म।
तो सबसे पहले हम उस उन जो पार्ट्स हैं उनके हिसाब से हमारे क्वेश्चन को डिवाइड करें। और मेरे को लगता है कि मैम कि ग्यारह नंबर वाले क्वेश्चन में आपके पास इतना स्कोप है कि आप कम से कम दो लाइन में आपका प्रस्तावना लिखें।
बिल्कुल।
और इसके बाद अगर क्वेश्चन की डिमांड है तो आप एक छोटी सी फ्रेम यहाँ दे सकते हैं कि मान लो फ्लो चार्ट में कि मान लो गरीबी के बारे में पूछा गया कोई क्वेश्चन है, तो आपने यहाँ पे लिख दिया कि क्या है, या परिभाषा लिख दिया, या फिर टाइप प्रकार, और इस इन तरीके से हम एक बार हमने फ्रेम दिखा दी।
फ्लो चार्ट बना हम्म।
उसके बाद हमको उस उसी जो फ्रेम है इसी पे काम करना है। अब हम यहाँ पे एक सब हेडिंग बना के इन इस तरह से लिख सकते हैं। इसकी डेफिनेशन लिख दी हमने, हमारा कंप्लीट हो गया।
ठीक है।
अब हमने एक यहाँ पे पॉइंट बनाया कारण, इसके हमने पांच पॉइंट लिख दिए।
हम्म।
इसके अलावा भी हम जैसे पॉइंट बनाया मैम, तो हम इसको और भी डिवाइड कर सकते हैं। जैसे मान लो कि गरीबी को हटाने के लिए प्रयास की बात होती है कि आप क्या प्रयास हो सकते हैं, तो हम यहाँ पे हमने प्रयास को और भी डिवाइड कर सकते हैं कि आपके पास प्रयास है, आपने लिखा कि जो हमारे शासकीय प्रयास होते हैं, तो एक हमने लिख दिया योजनागत,
हम्म। हम्म। हम्म।
और एक हमने बताया कि कार्यक्रम, एक नीति या फिर एक तकनीकी उपाय कुछ हम कर सकते हैं या संस्थागत उपाय हम कर सकते हैं।
हम्म। संस्था राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय भी कर सकते
तो इस तरह से हमने चार पांच बता दिए। अब हमारे पास जो फ्रेम होती है, हमको इसमें सिर्फ फैक्ट को पुट करना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपने यहाँ पे दो योजनाएं लिख दी, एक कार्यक्रम लिख दिया, एक नीति लिख दी, एक तकनीकी उपाय लिख दिया, संस्थागत लिख दिया, तो उसको जो क्वेश्चन की डिमांड है वो सारी चीज़ें मिल जाती हैं। तो इस तरह से हम जब ग्यारह नंबर को तोड़ते हैं, मतलब ग्यारह नंबर वाले क्वेश्चंस में हम जितना उसको तोड़ के अलग अलग डायमेंशन में लिखेंगे, हमारे मार्क्स उतने अच्छे होंगे। तो हम थ्री मार्कर में फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन जितना आप दे पाओ उनको, और ग्यारह नंबर में डायमेंशंस की जितने डायमेंशन में जितने डायमेंशन में खुलेगा जिस फ्रेम में आप लिखेंगे वो, और पाँच नंबर में खाली आपको कंप्लीट करना है बस उस पर, क्योंकि मैम हमारे पास उतना टाइम भी हमको मैनेज करना है कि टाइम कैसे मैनेज करेंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो पाँच नंबर में चार या पाँच क्वेश्चन बहुत अच्छे से, दो या तीन क्वेश्चन आप खाली आ, उनको कंप्लीट कर दे बस।
अटेम्प्ट कर सकते
तो हम इस तरह से हम पूरा मेंस को फ्रेम कर सकते हैं।
बिल्कुल। मतलब मेंस के लिए तो ये ब्रह्मास्त्र हो गया। बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन, एक एक चीज़ें हमने आज खुलकर सीखी यहाँ पर। अब आप बच्चों को क्या संदेश देना चाहेंगे कि वो पीएससी की तैयारी कर सके, मोटिवेशन हो उनको मिल सके? कैसे आप बोलना चाहेंगे कि बच्चे आपको देखकर इंस्पायर हों और आपको अपना रोल मॉडल मानकर आगे तैयारी के लिए बढ़ें?
मैम जो हमारी पीएससी की तैयारी है ना मैम, इसलिए टफ नहीं है कि इसका सिलेबस बहुत बड़ा है या बहुत कठिन चीज़ें पूछते हैं, चीज़ें सरल पूछते हैं, सिलेबस भी कवर हो जाता है, लेकिन बड़ी चीज़ है इसकी प्रोसेस। इसकी प्रोसेस बहुत लेंदी है और उस प्रोसेस में टिका रहना लास्ट तक। आपने तैयारी स्टार्ट की थी अठारह में, आपका रिजल्ट तेईस में मिल रहा है, तो आपको पूरे पाँच साल टिका रहना बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो उसके लिए जो आपको कॉन्फिडेंस चाहिए कि क्योंकि हम जब मैम हम टिक तब पाएंगे जब हमारे पास वो कॉन्फिडेंस है कि मेरा आज नहीं होगा तो कल हो जाएगा। तो उसके लिए हमारी तैयारी को इम्प्रूव कीजिए, क्योंकि आपका जो कॉन्फिडेंस है वो आपको कहीं बाहर से नहीं मिलता है, आपका कॉन्फिडेंस आपकी तैयारी देती है। तो आपकी तैयारी को जितना टाइम आपको मिलता है आपकी तैयारी अच्छे से इम्प्रूव कीजिए, खुद पे विश्वास बना के रखिए, और विश्वास तब बनेगा आपकी तैयारी अच्छी होगी। आपकी तैयारी अच्छी होगी, आप टेस्ट देंगे, आपके मार्क्स अच्छे आएंगे, तो आपको ऑटोमेटिकली और कॉन्फिडेंस रहेगा कि आज मेरा नहीं हुआ लेकिन जब भी मेरे रिजल्ट आएगा, जब भी एग्ज़ाम होगी तो मेरा सिलेक्शन पक्का है। तो अपनी तैयारी को स्ट्रॉन्ग बनाइए और उस तैयारी से जो कॉन्फिडेंस मिला है उसको कंटिन्यूटी में चेंज कीजिए।
गिव अप ना करें, मतलब मैं भी यही कहना चाहूँगी, गिव अप ना करें। और जैसा कि मनीष ने यहाँ पर बोला कि जब भी बच्चों आप अगर चयन कर रहे हैं कि कहाँ से पढ़ना है, ये बात मुझे मनीष की बहुत अच्छी लगी, जिस बात पर हम वीडियो आगे बनाने वाले थे कि आप वहाँ पर देखें कि टीचर कैसा है, सिर्फ एडवर्टाइजमेंट पे ना जाएं, सारी चीज़ों को या topper ने कह दिया इसलिए ना जाएं, अपने विवेक का यूज़ करें, जाएं, एनालिसिस करें, डेमो लें और उसके बाद आप ज्वाइन करें। ये बहुत बड़ी बात मनीष ने आज हमको यहाँ पर बोला। इसके साथ ही हम मनीष को उनके आगामी जीवन के लिए बहुत बहुत बधाई देते हैं, शुभकामनाएं देते हैं पूरे Ruchi Dharman Pathshala की ओर से कि मनीष आप जहाँ पर भी जाएं, जैसे ही आप मुझे क्लास में मिले, ठीक है, वैसे ही आप इतनी ही सीरियस तरीके से, इतनी ही सच्चाई से, इतनी ही लगन से आगे ये प्रशासन के लिए काम करें, अपने डिप्टी कलेक्टर का जो भी आपको कर्तव्य दिया जाता है उसका निर्वहन आप अच्छे से करें। बहुत बहुत शुभकामनाएं मनीष, और आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस प्लेटफॉर्म पर आने के लिए और बच्चों को इतने अच्छे से मार्गदर्शन देने के लिए।
बहुत बहुत थैंक यू आपको।
चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बने रहें आपके अपने Ruchi Dharman Pathshala में और सीखें नई नई चीज़ों को। धन्यवाद।